Hello everyone, this is Saloni Pandey and I welcome you all to your favorite channel Magnet Brains, जहां पर आपको मिलती है 100% free and quality education without any paid subscription. So students, आज के हमारे इस लेक्चर में हम करने जा रहे हैं आपके chapter number 5 that is therapeutic approaches के NCERT solutions या फिर question and answers from your class 12 psychology. I hope so आप सभी ने चैप्टर नंबर 5 मेरे साथ पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया होगा। जैसे कि मैंने आपको इस चैप्टर के हर एक टॉपिक का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दिया है और सब कुछ आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। I hope so आपने वो सब कुछ अच्छे से समझ लिया होगा बिना किसी दिक्कत परेशानी के। तो इसी के साथ में अब क्योंकि चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है तो किस चीज़ की बारी आ जाती है चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स करने की, यानी कि NCERT solutions. आपकी NCERT में जो भी questions at the end of this chapter आपसे पूछे गए हैं हम करेंगे उन सभी क्वेश्चंस को आंसर, क्योंकि हमने चैप्टर तो पढ़ लिया है पर हमें नहीं पता ना कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं और हमें उन्हें किस तरह से आंसर करना है, कौन सा टॉपिक हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसे हमें बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। ये सब कुछ हमें कब पता चलेगा? जब हम क्वेश्चंस को आंसर करेंगे, जब हम देखेंगे कि क्वेश्चन हमसे पूछा क्या गया है और इसी के साथ साथ में हमको आंसर किस तरह से करना है, हमको अपने आंसर में कौन कौन से पॉइंट्स ऐड करने हैं, क्या क्या लिखना है, ये सब कुछ हमें कब पता चलेगा? जब हम यहाँ पर मेरे साथ में आंसर राइटिंग पैटर्न को सीखेंगे और समझेंगे। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चंस को आंसर करते हुए हम थोड़ा सा आंसर राइटिंग पैटर्न भी देखेंगे कि आपको अपने क्वेश्चंस को किस तरह से आंसर करना है। Is that clear? इसमें किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं है। एंड I hope so अब तक हमने जो भी पढ़ा है आपकी Psychology में वो सब कुछ आपको क्लियर है, क्योंकि अगेन जैसे कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ, अगर आप ऐसे सोचो कि आप पीछे का सब कुछ भूल गए हो और आगे का पढ़ते जाओगे तो ऐसे नहीं चलेगा। आपको साथ साथ में सारी चीज़ें पढ़नी होंगी तभी तो क्वेश्चंस का आंसर कर पाओगे। लाइक फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर कोई चीज़ आंसर कर रहे हैं जिसका, जिसको हम रिलेट कर सकते हैं चैप्टर नंबर 4 के साथ में, तो एटलीस्ट आपको चैप्टर नंबर 4 पता होना चाहिए ना। सो that I mean कि आपको ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए तभी तो हम आगे का पढ़ेंगे, राइट? सो I think ये सब कुछ आपको क्लियर है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 1 के साथ में। Is that clear? देखो ये जो हमारा चैप्टर नंबर 5 है that is therapeutic approaches, इसके अंदर हमने क्या एक चीज को डिस्कस किया है कि बहुत सारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं। अब इन डिसऑर्डर्स का कोई ट्रीटमेंट तो होगा ही, तो वो ट्रीटमेंट होता है थेरेपीज, और इस चैप्टर के अंदर हमने उन्हीं थेरेपीज को डिस्कस किया हुआ है। क्लियर? तो यहाँ पर हम therapeutic approaches की बात करेंगे। हमने साथ ही साथ में एक और चीज इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करी है दैट इज थेराप्यूटिक अलायंस या थेराप्यूटिक रिलेशनशिप। तो ये थेराप्यूटिक रिलेशनशिप अलायंस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जितनी भी थेरेपीज आपने इस चैप्टर के अंदर पढ़ी हैं वो सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पेशली जैसे आपका बिहेवियर थेरेपी हो गया, ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपीज हो गया, ये सब कुछ आपको अच्छे से पढ़ना है और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस चैप्टर से। हालांकि इसके अलावा और भी चीज़ें आ सकती हैं, है ना, लेकिन एटलीस्ट ये तो आपको आना ही आना चाहिए। तो अब देखते हैं क्वेश्चंस किस तरह के हैं ताकि हम उन्हें आंसर कर सकें। So starting with question number one that says describe the nature and scope of psychotherapy, highlight the importance of therapeutic relationship in psychotherapy. देखो अभी जो मैं आपसे बोल रही थी वही क्वेश्चन पूछा है, थेराप्यूटिक रिलेशनशिप के ऊपर क्वेश्चन आया है। पर सबसे पहले हम ये जानेंगे कि क्वेश्चन को किस तरह से समझा जाता है, रीड किया जाता है और कैसे क्वेश्चन के आंसर लिखे जाते हैं। देखो हम हमने इस क्वेश्चन को नॉर्मली रीड किया। अब जैसे कोई रीड करता है तो बोलता है अच्छा nature and scope of psychotherapy पूछा है और इंपॉर्टेंस पूछा है थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का, ठीक है हम लिख लेते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं, इसका ये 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 नेचर है, ये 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 स्कोप है और ये सारा इसका थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का इंपॉर्टेंस है। बट अगेन देखो सबसे पहले क्वेश्चन बोल रहा है describe the nature and scope of psychotherapy. तो दो पार्ट्स तो यहीं पर ही हो गए, एक उसका नेचर हो गया और एक उसका स्कोप हो गया। नेचर जैसे जिसमें आप ये बताओगे कि साइकोथेरेपी क्या है, कैसे किया जाता है, क्या उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। स्कोप का मतलब ये होता है कि साइकोथेरेपी को कितना कहाँ तक यूज किया जा सकता है, कौन कौन से एरियाज में उसका एप्लीकेशन है, that is the scope of psychotherapy. And the third one is importance of therapeutic relationship in psychotherapy. Psychotherapy में थेराप्यूटिक रिलेशनशिप की क्या इंपॉर्टेंस होती है, तो मतलब क्वेश्चन हमारा थ्री पार्ट्स में है। अब अगर हम बात करें कि क्वेश्चन, चलो क्वेश्चन तो हमने समझ लिया कि क्वेश्चन में ये ये सारी चीजें पूछी गई हैं, बट स्टार्ट कैसे करेंगे, तो आपको पैटर्न याद है ना जो हमेशा मैंने आप लोगों को बताया है कि always start your answer with a brief introduction. आपको सबसे पहले क्या देना है, एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देना है। क्या देना है, एक बिल्कुल छोटा सा ब्रीफ में आपको इंट्रोडक्शन देना है। तो अब यहाँ पर इंट्रोडक्शन किस एक चीज का दोगे, क्या बताओगे, स्टार्ट जैसे ही करोगे अपने आंसर को लिखना तो सबसे पहली चीज उसके अंदर क्या डिस्कस करोगे, सीधे नेचर एंड स्कोप पर आ जाओगे? नहीं, सबसे पहले हम बताएंगे मीनिंग ऑफ साइकोथेरेपी। ठीक है, सबसे पहले हम क्या बताएंगे, मीनिंग ऑफ साइकोथेरेपी। मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ पीटी। तो साइकोथेरेपी होती क्या है पहले वो एक दो लाइन में बताएंगे, फिर हम आएंगे इसके नेचर पर, ठीक है, फिर हम आएंगे इसके स्कोप पर, फिर हम बात करेंगे कि थेराप्यूटिक रिलेशनशिप जो होती हैं वो क्या होती हैं, ठीक है, जो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप होती है वो क्या चीज होती है, इसका थोड़ा सा मीनिंग हम बताएंगे बिल्कुल ब्रीफ में, अगेन बहुत शॉर्ट में। क्या होती है थेराप्यूटिक रिलेशनशिप, आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में जल्दी से फटाफट, एक मिनट का ही टाइम है आपके पास में। जस्ट, uh, लेमैन लैंग्वेज में भी आप बोल सकते हो, देख के भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एटलीस्ट पढ़ोगे तो कुछ तो। तो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप क्या होती है वो जल्दी से मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में, उसी का मीनिंग हमें लिखना है, ठीक है। और फिर उसके बाद में हम इसकी इंपॉर्टेंस लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम क्या लिखेंगे, इसके importance, and last we will conclude, बिल्कुल छोटा सा एक आध कंक्लूजन, एक या दो लाइन का, ठीक है। लास्ट में हम क्या करेंगे, कंक्लूड करेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे कंक्लूजन। अब आप देख रहे हो कि आंसर कैसे फ्रेम किया जाता है। मेन चीज यही होती है कि आप अपने आंसर के अंदर कितनी सारी चीजें इंक्लूड कर रहे हो और आप उसको किस एक फ्लो में, किस एक पैटर्न में लिख रहे हो। सेम चीज हर एक स्टूडेंट लिखेगा, है ना, लेकिन अगर आपको अपने मार्क्स ज़्यादा चाहिए हैं तो ऑब्वियस है कि आपको क्वेश्चन का आंसर इस तरह से प्रेजेंट करना होगा कि आप ज़्यादा मार्क्स गेन करो as compared with other students. Clear? तो ये एक चीज़ आप कर लोगे। तो यहाँ पर आपको इस एक पैटर्न को ध्यान में रख के लिखना है। अब एक और आती है जो दूसरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, वो है वर्ड लिमिट। वो क्या है? Word limit. अब जैसे यहां पर तो हमको कोई वर्ड लिमिट नहीं दी है, ये दो चार चीजें देखो स्टार्टिंग से ही, अभी से ही इसको याद करके रख लो, ठीक है, कि ये आपको हर एक अपने क्वेश्चन के आंसर में इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं पे ध्यान में रखा, आगे ध्यान में नहीं रखोगे। तो अगली जो चीज है मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है वर्ड लिमिट। कितने वर्ड्स में अपने आंसर को लिखूं। अब इस आंसर को मैं एक एक दो दो पॉइंट्स भी अगर सब में लिखती हूँ तो एक शॉर्ट आंसर भी बन सकता है। अगर मैं इसके अंदर सारे पॉइंट्स इंक्लूड करती हूँ, एटलीस्ट 4 टू 5 पॉइंट्स हर एक, अ, हेड के अंदर लिखती हूँ, तो मेरा ये एक लॉन्ग क्वेश्चन आंसर भी प्रि-, मतलब आंसर भी प्रिपेयर हो सकता है। यहाँ क्योंकि कोई वर्ड लिमिट नहीं दी है तो मैं इसको लॉन्ग या ऐसे टाइप में ही आंसर आपको करवा रही हूँ। अगर ये सेम क्वेश्चन आपको शॉर्ट में पूछा जाता है तो आप सब में तीन तीन पॉइंट्स भी लिखोगे तो भी मोर देन इनफ है। क्लियर? तो हमेशा क्वेश्चन को आंसर करेंगे वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग, लेकिन अगेन यहाँ पर कोई वर्ड लिमिट नहीं दी गई है तो इसलिए हम क्या एक चीज करने वाले हैं कि अपने आंसर को लॉन्ग में ही एक्सप्लेन करेंगे, उसके अंदर हर एक पॉइंट को इंक्लूड करेंगे, ताकि किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आता है तो आप एटलीस्ट उसको आंसर कर सको। Is that clear? ये चीज समझ में आ गई? समझ में आ गया कि आंसर कैसे स्टार्ट करना है, आंसर कैसे एंड करना है। So this is the starting line and this is the ending. Clear? बाकी जो मेन पार्ट होगा आंसर का वो हम यहां पर इंक्लूड करेंगे।
क्लियर? इसमें कोई डाउट तो नहीं है? तो स्टार्ट करें, एक आंसर करके मतलब एक क्वेश्चन को आंसर करके देखते हैं तो आपको और अच्छे से चीजें क्लियर होंगी। फाइन, सबसे पहले स्टार्ट करेंगे व्हाट इज साइकोथेरेपी के साथ में कि मीनिंग क्या होता है साइकोथेरेपी का। So psychotherapy is a voluntary relationship between the client and the therapist. Psychotherapy एक वॉलंटरी रिलेशनशिप होती है क्लाइंट और थेरेपिस्ट के बीच में। मैंने कहा कि जितने भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं उन्हें ट्रीट करने के लिए हम थेरेपीज यूज करते हैं, उन्हीं थेरेपीज को साइकोथेरेपी कहा जाता है। आपको यही सेम चीज यहाँ पर लिखनी है कि psychotherapies are the therapies required for the treatment of the psychological disorders. ये जो क्लाइंट और थेरेपिस्ट वाली चीज बोल रहे हैं वो हम यहाँ थेराप्यूटिक रिलेशनशिप में लिखेंगे। तो स्टार्टिंग में इसको नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है, इसको कट कर दो, ठीक है। क्या लिखना है आपको स्टार्टिंग में कि psychotherapies are the therapies that are used for the treatment of all the psychological disorders. Is that clear? ये लाइन लिख लोगे या ये भी मैं लिख के बताऊं? लिख लोगे, अभी इतने बड़े हो गए हो, ठीक है। सेकेंड हम आते हैं कि इसका नेचर क्या है और इसका स्कोप क्या है। तो ये वाली चीज हमने लिख ली कि साइकोथेरेपी का मीनिंग क्या होता है। मैंने आपसे कहा ना बिल्कुल ब्रीफ में आपको लिखना है, मैं नहीं कह रही हूँ आपसे एक्सप्लेन करने को, बिल्कुल ब्रीफ में एक आध लाइन आप लिख दो। Now we are coming next to the nature and scope of psychotherapy. तो पर्पस क्या है, पर्पस क्या होता है साइकोथेरेपीज का? अपने क्लाइंट को हेल्प करना कि वो सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को अपनी लाइफ से जो भी वो फेस कर रहा है उसको सॉल्व कर पाए। Now psychotherapies aim at changing the maladaptive behaviour, तो ये पहली चीज हो गई। यहाँ पर जो मालएडेप्टिव बिहेवियर है उसको चेंज किया जाएगा। We all know what is maladaptive behaviour, हमने पढ़ा हुआ है कि कंसेप्ट ऑफ एबनॉर्मेलिटी क्या होता है, मालएडेप्टिव बिहेवियर क्या होता है। तो वो सारे बिहेवियर जो कहीं ना कहीं आपके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में आपके लिए प्रॉब्लमेटिक बन रहे हैं या आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, वो सारा बिहेवियर मालएडेप्टिव बिहेवियर होता है और ऐसा बिहेवियर हमको लाइफ में नहीं रखना है। तो हम इस मालएडेप्टिव बिहेवियर को क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। ये मैं इसलिए थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हुए जा रही हूँ क्योंकि अगर कोई भी स्टूडेंट है जिसको अगर ये टॉपिक्स नहीं समझ में आया था या मैंने पढ़ाया तब भी किसी तरह का कोई डाउट रह गया था तो वो अभी यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हुए बता रही हूँ। और हमेशा आंसर कैसे लिखना है, अपने खुद के अंडरस्टैंडिंग से, अपने खुद के वर्ड्स में। ऐसे मत सोचना कि यहाँ पर जो आंसर लिखा है मैं यही आंसर कॉपी कर लेता हूँ या कर लेती हूँ और फिर इसी को रट लूंगी या और फिर रट लूंगा और एग्जाम में जाके लिख दूंगा। नहीं, ये गलत मेथड है, ठीक है। तो ये नहीं करना है। हमेशा कंसेप्ट को समझो और कंसेप्ट को समझ के अपने से आंसर बनाने की प्रैक्टिस करो और फिर अपने ही वर्ड्स में कोई भी क्वेश्चन है उसको आंसर करो। क्लियर? तो मैं बार बार कह रही हूँ, यहाँ जो भी लिखा है ऐसा मत करना कि यही सेम एज इट इज उठा के एग्जाम में लिख दूं। लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक जो स्टैंडर्ड मेथड है वो क्या है कि आप समझ लो कंसेप्ट को, फिर उसको अपने वर्ड्स में लिखो। यहाँ पे कोई मैथ्स तो है नहीं कि आपको रटना पड़ेगा कि यही फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला चेंज नहीं किया जा सकता। यहाँ पर आप अपने वर्ड्स में सारी चीजें लिख सकते हो। Is that clear? Fine.
तो पहला हो गया चेंजिंग the maladaptive behaviour, फिर decreasing the sense of personal distress and helping the client to adapt better to his और हर एनवायरनमेंट। हमको यहाँ पर क्लाइंट जो भी डिस्ट्रेस फेस कर रहा है उसको यहाँ पर कम करना है ताकि वो अपने एनवायरनमेंट में जहाँ भी वो रहता है उसमें इजीली अडेप्ट कर सके। Inadequate marital, occupational and social adjustment, उसके मैरिटल लाइफ में, उसकी सोशल लाइफ में, उसके वर्क लाइफ में, इन सारी चीज़ों में जो भी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं उसको, अ, अडेप्ट नहीं करने दे रही हैं या वो वहाँ पर जो है अच्छे से नहीं सेटल हो पा रहा है, किसी तरह का साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस उसको हो रहा है, तो इन सारी चीज़ों में चेंजेस लाना, यही काम होता है किसका, साइकोथेरेपी का। तो यही आप लिखोगे कहाँ पर, साइकोलॉजी, अ, साइकोथेरेपी के नेचर में। क्लियर? यही नेचर होता है ना साइकोथेरेपी में। हम क्या चीज बताते हैं, नेचर का मतलब क्या है कि उसके अंदर किस तरह की सारी चीजें होती हैं, क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ये सारा आप नेचर के अंदर इंक्लूड करोगे। अब जो इंटरैक्शन होगा, ठीक है, थेरेपिस्ट का और क्लाइंट का, इससे एक थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बनेगी। फाइन। अब जैसे यहाँ पर जो ये थेराप्यूटिक रिलेशनशिप है इसका क्या इंपॉर्टेंस है ये उन्होंने पूछा है, तो थोड़ा सा स्कोप और मैं आपको बता दूं। नेचर तो मैंने आपको बता दिया कि आप इसके अंदर क्या-क्या चीजें लिखोगे। स्कोप भी क्या एक चीज होती है कि इसको जो है हर एक फील्ड में यूज किया जा सकता है, डिफरेंट क्लाइंट्स के लिए डिफरेंट तरीके से यूज किया जाएगा। बट हमारे पास में आज के टाइम में जो है हमने साइकोथेरेपीज को टाइप्स जो है, टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज है ना, तो तीन टाइप्स में हमने इसको डिवाइड करके रखा है अकॉर्डिंग टू जो भी रिक्वायरमेंट होगा हमारे क्लाइंट का, उसके अकॉर्डिंग या जो भी उसकी प्रॉब्लम होगी उसके अकॉर्डिंग हम उसको सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, हम उसको थेरेपी देंगे ताकि उसका जो भी पर्सनल डिस्ट्रेस है या जो भी सारी उसकी प्रॉब्लम्स हैं उसको रिजॉल्व किया जा सके। क्लियर? तो यही सारी चीजें आपको स्कोप में लिखना है कि साइकोथेरेपी का जो स्कोप है वो बहुत ही वाइडर है। कैसा स्कोप है? वाइडर स्कोप है। एक होता है नैरो स्कोप, एक होता है वाइडर स्कोप। नैरो स्कोप वो होता है जो छोटी एरिया में ही अप्लाई हो, यानी, अ, फॉर एग्जांपल मान लो, मान लो फॉर एग्जांपल कोई ऐसी थेरेपी है जो सिर्फ और सिर्फ बच्चों पर ही एप्लीकेबल है, कहीं और एप्लीकेबल नहीं है, तो हम उसको क्या कहेंगे कि उसका स्कोप बहुत ही नैरो है। वाइडर स्कोप हम कब कहेंगे? जब वो थेरेपी बच्चों के ऊपर, बूढ़ों के ऊपर, एडल्ट्स के ऊपर, इवन एनिमल्स के ऊपर, सबके ऊपर एप्लीकेबल हो, तो बोल देंगे कि वाइडर स्कोप है, मतलब बहुत सारी जगह पर। वैसे ही जो साइकोथेरेपी है उसका स्कोप भी वाइडर है, है ना, बहुत सारे एरियाज में हम इसको एप्लीकेबल कर सकते हैं। तो उसके दो चार एग्जाम्पल और लिख दोगे, लिख पाओगे, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करें कि थेराप्यूटिक रिलेशनशिप क्यों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले हमको क्या बताना पड़ेगा, थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का मीनिंग। मीनिंग क्या है थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का? तो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप क्लाइंट और थेरेपिस्ट के बीच में होती है, और जब भी साइकोथेरेपी होगी तो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बनेगी ही बनेगी, जो कि एक वॉलंटरी रिलेशनशिप है। ये रिलेशनशिप कहीं ना कहीं हमारे क्लाइंट की प्रॉब्लम रिजॉल्व करने में और ज़्यादा हेल्प कर रही होती है। तो ये एक तरह की कॉन्फिडेंशियल इंटरपर्सनल डायनेमिक रिलेशनशिप है। कैसी रिलेशनशिप है? कॉन्फिडेंशियल, इंटरपर्सनल और डायनेमिक। ये जो ह्यूमन रिलेशनशिप है ये किसी भी साइकोथेरेपी में सेंट्रल होती है। इसका मतलब क्या है कि आप कोई भी साइकोथेरेपी करो उसमें थेराप्यूटिक रिलेशनशिप तो क्लाइंट और थेरेपिस्ट के बीच में रहेगी ही रहेगी, क्योंकि जब तक एक रिलेशनशिप नहीं बनेगी तब तक ट्रीटमेंट कैसे स्टार्ट होगा, तब तक क्लाइंट जो है वो थेरेपिस्ट को ट्रस्ट कैसे करेगा, थेरेपिस्ट कैसे यकीन दिला पाएगा क्लाइंट को कि मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए हूँ। तो वो एक जो है बहुत ही सेंट्रल रिलेशनशिप है। कॉन्फिडेंशियल रहेगी, इंटरपर्सनल रहेगी, डायनेमिक रहेगी। इसका मतलब ये है कि जो भी इंफॉर्मेशन क्लाइंट प्रोवाइड करेगा थेरेपिस्ट को, थेरेपिस्ट को उसको अपने पास ही रखना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि वो सब में उसको शेयर कर दे। और भी ढेर सारी चीज़ें जो हमने चैप्टर में पढ़ी भी थी, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल्स में तो नहीं जा रही हूँ, मैं यही कहूँगी कि जो मैंने चैप्टर में एक्सप्लेन किया है उसे पढ़ो अगर कोई डाउट आ रहा है तो, बट स्टिल कोई चीज़ है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, कोई डाउट आपको है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और यहाँ भी मैं थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करती जा रही हूँ, एटलीस्ट आपको क्लिक होता जाए कि हाँ मैंने चैप्टर में ये भी पढ़ा था, मैंने ये भी पढ़ा था, मैंने ये भी पढ़ा था। फाइन। अब कुछ एथिकल स्टैंडर्ड्स जो फॉलो किए जाने चाहिए कि हमेशा जो है हमको अपने क्लाइंट को सपोर्ट करना है ताकि वो एक बेटरमेंट अचीव कर सके। और साथ ही साथ में क्या इंपॉर्टेंस है साइकोथेरेपी की, साइकोथेरेपी क्यों की जाती है या थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बनाना क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो उसका एक रीज़न है, ये क्लाइंट है, ये थेरेपिस्ट है। जब तक क्लाइंट को थेरेपिस्ट पे भरोसा नहीं होगा कि ये मेरी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए है, तब तक क्लाइंट अपने सारे प्रॉब्लम जो हैं वो थेरेपिस्ट को नहीं बताएगा। और जब तक थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को ये भरोसा नहीं दिलाएगा कि मैं तुम्हारी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकता हूँ, तब तक क्लाइंट भी थेरेपिस्ट के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पाएगा। थेरेपिस्ट जब अपने क्लाइंट की बातों को सुनना शुरू कर देगा, बिना उसे जज करे, बिना उसको टोके, बिना किसी चीज़ के, तो कहीं ना कहीं क्लाइंट का भरोसा जीत पाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ों के लिए थेरेपी को स्टार्ट ही करने के लिए थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये लिख पाओगे। ठीक है, मैं आपको वर्ड्स इसलिए नहीं दे रही हूँ, मैं आपको ऐसा जी ये नहीं बोल रही हूँ, मैं जस्ट रीड करने लग जाऊंगी तो मेरे लिए तो बहुत ईजी है कि हाँ मैंने रीड कर दिया, आप लोग ने पढ़ लिया, आप यही सारा कुछ जाके आप अपने आंसर में लिख दोगे। बट ये करना ही नहीं है। मैं जो आपको समझा रही हूँ आप उस चीज को समझो। बोर्ड पे आंसर लिखा है, जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो बोर्ड पर भी आंसर देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं जो बोल रही हूँ उस चीज पर ज्यादा फोकस करो, उसको समझो ज्यादा, है ना, ताकि जब कोई भी क्वेश्चन आए तो आप एटलीस्ट उसको आंसर कर पाओ। कभी भी कोई भी क्वेश्चन को छोड़ के मत आना कि मुझे तो ये आता ही नहीं है तो मैं इसको अटेम्प्ट ही नहीं कर रहा हूँ। एटलीस्ट अटेम्प्ट जरूर करना। पांच छह लाइन भी लिख दोगे ना, जो आता है जो पढ़ा होगा इतना तो आता ही होगा ना सबको कि एटलीस्ट आप पांच छह लाइन तो लिख ही सकते हो किसी भी आंसर में। कभी भी क्वेश्चन छोड़ के मत आना एग्जाम में, भले इतना सा आता हो लिखना जरूर, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि मुझे तो बस दो ही लाइन आती है तो मैं ये आंसर क्यों अटेम्प्ट करूं। आपको पता होगा ना, आप लोग जब अपना क्वेश्चन पेपर देखते होगे तो उसमें लिखा रहता है all the questions are compulsory, है ना। तो हर एक क्वेश्चन कंपलसरी है, उसको अटेम्प्ट करो, भले चार लाइन लिखो लेकिन लिख के जरूर आओ, ठीक है। और वो चार लाइन कब लिख पाओगे? जब कंसेप्ट आपको क्लियर होगा तभी अपने वर्ड्स में। फाइन। सो यहाँ पर थेराप्यूटिक रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट क्यों है वो मैंने आपको बताया। क्लाइंट को एक सपोर्ट मिल जाता है ताकि वो अपनी लाइफ में बेटर अटेंड कर सके, उसका इमोशनल प्रेशर कम हो जाता है, वो अपने पॉजिटिव ग्रोथ को अचीव कर पाता है जो कहीं ना कहीं उसके नेगेटिव थॉट्स या स्ट्रेस या डिस्ट्रेस की वजह से दब गए थे, तो उसके अंदर पोटेंशियल होता है पॉजिटिव ग्रोथ को लेके। वो अपनी हैबिट्स को चेंज कर सकता है। बहुत बार कुछ ऐसी हैबिट्स होती हैं जैसे हमने बिहेवियरल थेरेपी के अंदर पढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से हमको जो है साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स फेस करने पड़ते हैं, तो वो हैबिट्स को अपनी मॉडिफाई कर सकता है, अपने थिंकिंग पैटर्न्स को चेंज कर सकता है। ये सारी चीज़ें करके क्या होगा, अल्टीमेटली उसको ही बेनिफिट होने वाला है। और ये सारी चीज़ें कैसे पॉसिबल हो पाएंगी? थेराप्यूटिक रिलेशनशिप में ही। तो ये सारा इंपॉर्टेंस जो है थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का आपको इसमें लिखना है। सेल्फ अवेयरनेस बढ़ेगी, इंटरपर्सनल रिलेशंस, कम्युनिकेशन इंप्रूव होंगे, डिसीजन मेकिंग फैसिलिटेट होगी, वो अपनी लाइफ में अपनी चॉइसेस खुद बना सकेगा। Related to one social environment is a more creative and self-aware manner. अपने एनवायरनमेंट से रिलेट कर पाएगा, लोगों से रिलेट कर पाएगा, जो कि अपने आप में एक ग्रोथ का इंडिकेटर है। Is that clear? तो अब हमने आंसर में क्या-क्या सारी चीजें लिखी, हमने स्टार्ट कैसे किया पीटी के मीनिंग से, यानी साइकोथेरेपी के मीनिंग से। साइकोथेरेपी का मीनिंग क्या होता है? It is a kind of therapy that helps patient to solve their psychological disorders. Now what is its nature? Nature हमने और स्कोप हमने इसका बताया कि ये जो साइकोथेरेपीज होती हैं ये पेशेंट को आ, उसके पर्सनल डिस्ट्रेस को चेंज करने में हेल्प कर रही होती हैं, उसके थिंकिंग पैटर्न्स में चेंजेस लाती हैं, ये सारा कुछ हमने बताया। हमने उसका स्कोप बताया कि बहुत ही वाइडर स्कोप है, बहुत सारे एरियाज में एप्लीकेबल होता है और different different kind of therapies use की जाती हैं different different kind of personal distress या साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए। थेराप्यूटिक रिलेशनशिप हमने स्टार्ट करा तो हमने सबसे पहले उसका मीनिंग बताया कि ये एक रिलेशनशिप क्लाइंट और पेशेंट के बीच में होती है और इसका इंपॉर्टेंस ये है कि यही स्टार्टिंग पॉइंट होता है किसी भी ट्रीटमेंट का। जब तक क्लाइंट अपने थेरेपिस्ट पर और थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को वो भरोसा नहीं दिला पाएगा बिना उसे जज किए, तब तक जो है ट्रीटमेंट स्टार्ट नहीं हो पाएगा या वो एक सही डायरेक्शन में नहीं जाएगा। तो उसके लिए थेराप्यूटिक रिलेशनशिप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ एथिकल स्टैंडर्ड्स भी हमने बताए जो कि फॉलो किए जाते हैं या जो कि इंश्योर किए जाते हैं by the therapist for the client, तो वो भी आप अपने पॉइंट्स में लिख सकते हो। कंक्लूजन कैसे करोगे? कंक्लूजन ऐसे करोगे कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स आर नॉर्मल, ठीक है, उसको कोई भी एबनॉर्मल नहीं कहेगा।
मतलब कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर जो है वो बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। आजकल लाइफ इतनी ज़्यादा स्ट्रेसफुल, इतनी ज़्यादा चैलेंजिंग होती है कि किसी, किसी को भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, but every disorder has a treatment and the treatment is within psychotherapies. यही जो मैंने बोला है बस यही लिखना है आपको अपने कंक्लूजन में, ठीक है, कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बहुत नॉर्मल है। आजकल लाइफ इतनी ज़्यादा चैलेंजिंग होती है, इतना कंपटीशन होता है कि किसी को भी स्ट्रेस, डिप्रेशन जैसी चीज़ें हो जाती हैं, बट हर एक प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन है और साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का सोल्यूशन या ट्रीटमेंट है साइकोथेरेपीज के अंदर। बस इतना यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कंप्लीट। फाइन। तो अभी आपको ये समझ में आया कि आपको अपने क्वेश्चन को कैसे समझना है। आप जब भी अपने क्वेश्चन का आंसर करें, क्वेश्चन आपने पढ़ लिया, तुरंत एक जो है रफ पेज पर अपनी एक पूरा लाइन बना लो कि मुझे क्वेश्चन को किस पैटर्न में आंसर करना है, जैसे हमने यहाँ पर बनाया था, और फिर उसी पैटर्न में अपने क्वेश्चन को आंसर करो। आपको लगता है इसमें कहीं भी फ्लो चार्ट बन सकती है, बना दो, मतलब इसी में नहीं किसी भी आंसर में आपको लगता है फ्लो चार्ट बन सकती है, बना दो। आपको लगता है डायग्राम बन सकता है, बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट में बेसिकली आंसर्स बहुत ज़्यादा लेंदी हुआ करते हैं क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं। हमारे पास में कोई कैलकुलेशन नहीं होता ना कि ये ये चीज़ कैलकुलेट करी और आंसर आ गया तुरंत से, ठीक है, तो मतलब हाफ पेज पे ही आपका आंसर कंप्लीट है। हम, हम लोग जनरली एक्सप्लेन करते हैं तो एक्सप्लेनेशन में हमारा आंसर थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, बट हमको वर्ड लिमिट को ध्यान में रखते हुए ही अपने क्वेश्चंस को आंसर करना चाहिए। हमेशा इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन आंसर में होना चाहिए। If it is long and essay type questions, short है तो कंक्लूजन नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, लेकिन इंट्रोडक्शन लिखो। वेरी शॉर्ट है तो इंट्रोडक्शन भी मत लिखो, सीधा जो पूछा गया है वही लिख दो। बट एक स्टैंडर्ड पैटर्न को अपने आंसर्स में फॉलो करने की प्रैक्टिस डालो। प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट। जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने अच्छे आंसर्स लिख पाओगे, उतने ज्यादा मार्क्स आपको मिल पाएंगे। And again and again I am saying कि देखो, पढ़ते तो सभी हैं सेम साइकोलॉजी की बुक से पूरे इंडिया के स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं और सबका एक जब एग्जाम होगा, सीबीएसई जब एग्जाम होगा तो सब अपने अपने जो है एग्जाम देंगे अपने अपने एरियाज में रह के, बट और सबने सेम चीज पढ़ी है, सब सेम चीज ही लिखेंगे आंसर में, पर आप कैसे उसको इफेक्टिव बनाते हो। लाइक ऑल इंडिया रैंक 1 किसी एक की ही आती है, सबकी नहीं आती है, है ना। किसी एक ही कोई पर्सन होगा जिसकी ऑल इंडिया रैंक आई होगी और बाकियों ने उसके जैसा परफॉर्म नहीं किया होगा, हालांकि पढ़ा सबने सेम ही चीज है। क्लियर? तो समझ में आ रहा है मैं क्या क्या कह रही हूँ, इतनी सारी बातें जो आपको बता रही हूँ वो सारा कुछ समझ में आ रहा है ना। ये सब आपको फॉलो करना है। And again I am saying कि ये सब कुछ आज से ही अपने हैबिट में डाल लो। ये आंसर कैसे लिखना है, कैसे किसी चीज़ को पढ़ना है, क्योंकि आगे भी आप जाओगे, ग्रेजुएशन करोगे, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करोगे, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि रट के कभी भी कोई एग्जाम नहीं निकलता है। हमेशा कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप आज रट लोगे कल आंसर आप लिख दोगे मान लो एग्जाम में, फिर उसके बाद में कभी कोई आपसे पूछेगा कि आपने क्या पढ़ा था तो आप उसको आंसर नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं था। तो कंसेप्ट जो है वो क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिसे क्लियर है मैं उसे बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ, जो यही सेम चीज़ करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो नहीं करते हैं उनको ये चीज़ समझनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपको जो है करना है और मुझे पता है आप लोग करने लगे हो, अभी आप लोग बड़े होनहार स्टूडेंट्स बन गए हो क्योंकि इतने टाइम से हम NCERT solution कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपकी हैबिट में आ ही गई होंगी। फाइन, अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो है question number 2। What are the different types of psychotherapy and on what basis are they classified? अब देखो क्वेश्चन अगेन दो पार्ट्स में है। क्वेश्चन ने बोला कितनी तरह की साइकोथेरेपीज होती हैं और कौन-कौन से बेसिस पर हम इनको क्लासिफाई करते हैं। क्लियर? क्वेश्चन ने क्या बोला, कितनी तरह की साइकोथेरेपीज होती हैं और कौन-कौन से बेसिस पर हम इनको क्लासिफाई कर सकते हैं। अब हमने अपने प्रीवियस क्वेश्चन में देखो, पहले तो मैं लिख लेती हूँ यहाँ पे, तो उनने पूछा आपसे टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज और क्लासिफिकेशन ऑफ साइकोथेरेपीज, है ना। तो क्लासिफिकेशन कौन से बेसिस पर है वो भी हमको यहाँ पर बताना है। अब मैंने कहा आंसर स्टार्ट करोगे इंट्रोडक्शन से, ठीक है। आंसर कैसे स्टार्ट करोगे? इंट्रोडक्शन से। तो इंट्रोडक्शन में क्या बताते कि साइकोथेरेपी क्या होता है, लेकिन अभी हमने क्वेश्चन नंबर 1 में साइकोथेरेपी को क्या किया, डिफाइन किया। तो क्या हमको अपने हर आंसर में सेम इंट्रोडक्शन रखना है? नहीं, बिल्कुल नहीं। मान लो जब आप अपने एग्जाम पेपर में होगे तो क्वेश्चन नंबर 1 साइकोथेरेपी का होगा, लेकिन question number 2 self and personality का है, तो वहां पर तो आपको इंट्रोडक्शन देना ही देना है। लेकिन मान लो अगर क्वेश्चन नंबर 1 भी साइकोथेरेपी का है, क्वेश्चन नंबर 2 भी साइकोथेरेपी का है, तो कहीं एक जगह इंट्रोडक्शन दे दो, दोनों जगह देना जरूरी नहीं है। तो फिर आंसर स्टार्ट कैसे करें, क्या होगी इंट्रोडक्टरी लाइन, है ना। तो देखो हम इसको स्टार्ट ऐसे करेंगे कि साइको, डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज पूछा है, तो हमने लिख दिया कि psychotherapies are used for treating the psychological disorders. एक ही लाइन लिख सकते हैं, ठीक है। हमने लिख दिया कि these are used for treating psychological disorders but different psychological disorders, ऐसे लिखोगे आप, ठीक है। But different psychological disorders have different psychotherapies, clear, according to their nature. तो जो भी डिसऑर्डर का नेचर होगा, कैरेक्टरिस्टिक्स होगा, उसी के अकॉर्डिंग तो हम थेरेपी देंगे। अब किसी को कैंसर है, किसी को टाइफाइड है, तो दोनों का ट्रीटमेंट अलग-अलग होगा ना, सेम ट्रीटमेंट तो हो नहीं सकता। तो बस यही आपको अपने इंट्रोडक्शन में लिखना है। क्लियर? इसे लिख पाओगे? कैसे लिखना है आपको कि psychotherapies are used for treating psychological disorders but different psychological disorders require different types of psychotherapies. Clear? तो अब हम बताएंगे कि कितने टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज होती हैं। अब देखो यहां पर एक चीज आप जान लो, जो आपकी बुक है, ठीक है, उसमें आ, इसको लिखे रहने देती हूँ, है ना।
हम्म, तो जो आपकी बुक है उसमें जो 2022-23 का सिलेबस है वो रेशनलाइज्ड हो गया है, शायद आगे भी यही रहेगा, ठीक है। तो वो रेशनलाइज हुआ है, मतलब उसमें से कुछ कुछ टॉपिक्स को हटा दिया गया है, क्लियर। तो इसमें आपका ये जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 5, इसमें से उन्होंने कुछ चीजें ड्रॉप करी हैं, जैसे कि एक बायोमेडिकल थेरेपी और दूसरी साइकोडायनेमिक थेरेपी। साइकोडायनेमिक थेरेपी, ये उन्होंने आपके सिलेबस से दोनों हटा दी हैं, ठीक है। अभी आपको सिर्फ बिहेवियर और ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी पढ़ना है। उनने ये दोनों थेरेपी आपके बुक में से हटा दी, उनने साइकोडायनेमिक भी हटा दी, उनने बायोमेडिकल भी हटा दी, मतलब ये अभी आपको नहीं पढ़ना है। लेकिन जब साइकोथेरेपीज होती हैं तो ये सारी उसके अंदर यूज की जाती हैं। बट अब हम आंसर कैसे लिखें, तो आप आंसर दो तरह से लिख सकते हो। जब डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपी वो पूछे तो आप उसमें ये चारों लिख सकते हो। आप साइकोडायनेमिक भी लिख सकते हो, बिहेवियर भी लिख सकते हो, ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल भी लिख सकते हो। बायोमेडिकल अलग से बाद में दी हुई थी, ठीक है, लेकिन जो क्लासिफिकेशन है वो मेजर 3 टाइप्स में ही किया गया है, ठीक है। क्लासिफिकेशन जो है वो मेजर 3 टाइप्स में ही किया गया है, जो कि साइकोडायनेमिक है, बिहेवियर है, ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल है। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि, क्यों बता रही हूँ वो भी सुन लो। अगर आप एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो आंसर अलग लिखोगे, अगर आप कोई रिफ्रेशर बुक उठाओगे तो उसमें आंसर अलग दिया हुआ है, क्लियर। तो मैं दोनों तरीके से समझा रही हूँ, मैं आपको एक एनसीईआरटी का तरीका भी बता रही हूँ और मैं जो जनरली हम रिफ्रेशर बुक्स यूज करते हैं उसकी बात भी बता रही हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो रिफ्रेशर बुक्स को यूज करते हैं और उन्हें यूज करके फिर अपने क्वेश्चन को आंसर में लिखते हैं, मतलब क्वेश्चन का आंसर देके फिर जो है उसको लिखते हैं। रिफ्रेशर बुक्स में अलग-अलग आंसर दिए गए हैं। ये चीज मैंने आपको प्रीवियस टाइम भी बताई थी, पहले भी मैंने आपको बोला था पिछली बार कि देखो रिफ्रेशर बुक्स अगर रेफर कर रहे हो तो आंसर समझ लो, लेकिन सेम एज इट इज मत लिखना, क्योंकि उसमें आंसर्स अलग-अलग दिए रहते हैं। एक बुक में अलग आंसर है, दूसरी बुक में अलग आंसर है, तीसरी बुक में अलग ही आंसर चल रहा है। तो इसलिए रिफ्रेशर बुक अगर पढ़ रहे हो तो देख के ध्यान से समझ के फिर ही क्वेश्चन उसको जो है उसको पढ़ना और उसके साथ में ही आंसर करना, ठीक है। और एनसीईआरटी अगर पढ़ रहे हो तो तरीका सही है। अब पहले सुनो कि करना क्या है। देखो सबसे पहली चीज मैंने आपको बताया कि उसमें से एनसीईआरटी में से अगर एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम देखें तो दो टॉपिक उन्होंने ड्रॉप कर दिए हैं। कौन कौन से? तो एक साइकोडायनेमिक थेरेपी और एक बायोमेडिकल थेरेपी। मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, साइकोडायनेमिक थेरेपी और बायोमेडिकल थेरेपी, ये तीनों के दोनों टॉपिक्स उन्होंने हटा दिए हैं। तो अगर एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आप इस क्वेश्चन को आंसर कर रहे हो तो आपको लिखना है डिफरेंट टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज के अंदर दो थेरेपी होती हैं, एक बिहेवियर थेरेपी होती है, एक ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी होती है। इनका क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं वही आप आगे लिखोगे।
अगर आप किसी रिफ्रेशर बुक पर जाओगे, अगर आप किसी रिफ्रेशर बुक पर जाते हो तो रिफ्रेशर बुक के अंदर किसी किसी ने साइकोडायनेमिक थेरेपी को तो हटा दिया, साइकोडायनेमिक थेरेपी को तो हटा दिया, लेकिन बायोमेडिकल थेरेपी को जो है रखे हुए हैं। किसी किसी ने बायोमेडिकल को हटा दिया और साइकोडायनेमिक को रखे हुए हैं। तो मैं अब जो एक स्टैंडर्ड आंसर बता रही हूँ दोनों का मिला के, अब मैं दोनों का मिला के बता रही हूँ, ठीक है। ये तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपने देख लिया, ये आंसर भी गलत नहीं है। रिफ्रेशर के अकॉर्डिंग लिखोगे तो भी आंसर गलत नहीं है, लेकिन कंफ्यूज हो जाओगे अगर अलग अलग रिफ्रेशर पढ़ रहे हो तो। ध्यान से सुनना मैं जो चीज बोल रही हूँ, ठीक है। अगर अलग अलग रिफ्रेशर पढ़ रहे हो तो कंफ्यूज हो जाओगे, तो कंफ्यूजन अगर मिटाना है तो अभी मैं एक स्टैंडर्ड आंसर बता रही हूँ, उसको लिख लेना। क्लियर? देखो कैसे लिखना है, ये समझ में आ गया ना कि रिफ्रेशर में कैसे दिया है और एनसीईआरटी में कैसे दिया है। अब जब आपने स्टार्ट करना है, ये कंफ्यूजन बहुत सारे स्टूडेंट्स को था, हालांकि मैंने आपको साइकोडायनेमिक भी पढ़ाया है, मैंने आपको बायोमेडिकल भी पढ़ाया है कि अगर किसी को एक्स्ट्रा कोई चीज जाननी है तो एटलीस्ट उसको पता रहे। क्लियर? अब मैं आपको बता रही हूँ कि आपको लिखना कैसे है, ठीक है। देखो, different types of psychotherapies are used. कौन कौन सी साइकोथेरेपीज होती हैं? तो चार होती हैं। सबसे पहले आप लिखो साइकोडायनेमिक थेरेपी, या फिर आप एक फ्लो चार्ट बनाओ। सबसे अच्छा काम करो, फ्लो चार्ट बनाओ। कैसे बनाओगे फ्लो चार्ट? देखो ध्यान से देखना, यही अपने आंसर में इंक्लूड कर लेना, कोई मार्क्स कट नहीं होंगे, इवन एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाएंगे। कैसे लिखोगे देखो, आप लिखो टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज, ठीक है। आपने लिखा टाइप्स ऑफ साइकोथेरेपीज। अब हमें पता है कि चार तरह की साइकोथेरेपीज होती हैं, ठीक है। हम्म, मैं अच्छे से नीट एंड क्लीन बनवा दे रही हूँ ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो बाद में, ठीक है। हम्म, तो पहली जो है वो है साइकोडायनेमिक थेरेपी, ठीक है। दूसरी जो है वो है बिहेवियर थेरेपी, ठीक है। दूसरी जो है वो कौन सी है? बिहेवियर थेरेपी है। तीसरी है आपकी ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी, अरे ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी, ठीक है। एंड एक और थेरेपी है जिसे हम बोलते हैं बायोमेडिकल थेरेपी। इसी में थोड़ा सा और इंक्लूड करना, ठीक है, इसी में और क्या इंक्लूड कर देना कि जो साइकोडायनेमिक थेरेपी होती है वो किसके लिए होती है, treating psychological disorders, treating psychological disorders related with mind. एक आध एग्जाम्पल लिख देना इसके अंदर, ठीक है, जो आपके माइंड से रिलेटेड हैं, आपके थॉट प्रोसेस से कहीं ना कहीं रिलेटेड हैं, वो सारे आपके साइकोडायनेमिक के अंदर आते हैं। इसमें एक आध एग्जाम्पल लिख देना, जैसे थिंकिंग, ठीक है, तो बहुत बार कुछ थॉट्स होते हैं जिसकी वजह से हमको ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो एग्जाम्पल आप थिंकिंग लिख सकते हो इसके अंदर, लेकिन ये थोड़ा सा ओवरलैप करता है, ये थोड़ा बिहेवियर के साथ में भी ओवरलैप करता है, ठीक है, तो इतना भी लिख देना चलेगा। Psychological treating disorders related with mind, यहाँ पे क्या लिखोगे, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, treating psychological disorders related with behaviour, bracket में लिखोगे faulty learning, faulty learning and cognition. Cognition में आपका डिसीजन मेकिंग, ये सारी चीजें आ जाएंगी, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्विंग, डिसीजन मेकिंग, ये सब आ गया। Humanistic existential, treating psychological disorders related with questions like what is meaning of life and survival. आप एक लाइफ जी रहे हो, उसका क्या मीनिंग है, क्यों आपको ये लाइफ मिली है, इस तरह के क्वेश्चंस मन में आते हैं। उन सारी चीजों को ट्रीट करने के लिए ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपीज यूज की जाती हैं। Biomedical therapy, treating psychological disorders with medicines, ठीक है, तो जैसे कुछ मेडिसिन्स वगैरह दे के भी जो है थेरेपीज दी जाती हैं। बट अगेन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एक चीज कही थी, अगर आपको याद हो तो, कि जो क्लासिफिकेशन है ना वो मेन तीन में ही किया गया है, साइकोडायनेमिक, बिहेवियर और ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल। बायोमेडिकल बहुत बाद में आई, बट फ्लो चार्ट में लिख सकते हो। एक और चीज इसमें लिख सकते हो, एक ऑल्टरनेटिव थेरेपीज भी होती हैं, लेकिन अभी इतना ही ठीक है क्योंकि साइकोथेरेपीज का टाइप वो मेनली हमसे पूछ रहे हैं, जो बुक में भी दिया है, जो हमको पढ़ना भी है।
तो ये एक मेजर क्लासिफिकेशन है या टाइप्स हैं जो आप यहाँ पर लिख सकते हो। क्लियर? आपको साइकोडायनेमिक और बायोमेडिकल नहीं आता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ इन दो को ही एक्सप्लेन कर देना। Clear? Again I am saying कि ये वाली और लास्ट वाली इन दोनों को ड्रॉप कर दिया गया है, ठीक है, इन दोनों को ड्रॉप कर दिया गया है आपके सिलेबस में से। लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है इसमें? ये आप इसको ड्रॉ कर लो, आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो, जैसे भी आपको पढ़ना है इस एक चीज को आपको कंप्लीट करना है। समझ में आया? इसमें किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं है? फाइन, आगे बढ़े। अब उनने बोला कि बहुत सारी ऑल्टरनेटिव थेरेपीज भी होती हैं, जैसे योगा है, मेडिटेशन है, एक्यूप्रेशर है, एक्यूपंक्चर है, हर्बल मेडिसिन है, ये सारी कुछ। इनका जो क्लासिफिकेशन है वो कैसे है, देखो, on the basis of cause which has led to the problem, on the basis of existence of the cause, on the basis of chief method of treatment. आपको याद होगा ये पूरा क्लासिफिकेशन मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। अगर हम बात करें on the basis of cause, मतलब कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आया है तो उसका क्या कॉज है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको जब ये चैप्टर के अंदर एक्सप्लेन किया था तो मैंने आपको एक पूरी टेबल बनवाई थी, वही टेबल यहाँ पे बना देना, ठीक है। कॉज क्या है, तो जैसे जो साइकोडायनेमिक है उसका माइंड है, पर मैं साइकोडायनेमिक आपको नहीं पढ़ा रही हूं क्योंकि यह आपके सिलेबस में नहीं है। अगर आपको फिर भी पढ़ना है, आप चाहते हो कि मेरे को पढ़ के उसको आंसर में लिखना है, तो मैंने उस पर लेक्चर बना दिया है, आप उसको देख लेना, आपको सारा समझ में आ जाएगा। क्लियर? ठीक है, तो अगर पढ़ना है तो मैंने आपको पढ़ाया है, आप पढ़ सकते हो, नहीं पढ़ना है कोई दिक्कत नहीं है, जितना बुक में दिया है उतना लिखो। बुक में फिर बिहेवियर दी है और ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल दी है। तो अगर हम बिहेवियर की बात करें तो बिहेवियर में किसी तरह का साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर क्यों होता है, उसके दो कारण हैं, एक फॉल्टी लर्निंग और कॉग्निशन। ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल में क्यों होता है, क्योंकि कुछ मन में क्वेश्चंस आ रहे होते हैं कि हमारी लाइफ क्यों है, कैसे है, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। तो प्रॉब्लम बनी हुई है तो उसका कारण क्या है, तो ये सारा कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। कौन सा मेथड ऑफ ट्रीटमेंट यूज करेंगे वो भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। क्या नेचर होगा थेराप्यूटिक रिलेशनशिप का, बेनिफिट क्लाइंट को क्या होंगे, ये सारा, कितना ड्यूरेशन लगेगा। तो जैसे बिहेवियर थेरेपी है तो आपका 5-10 सेशन या 10-12 सेशन में ही कंप्लीट हो जाएगा। ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल भी कम टाइम ही लेता है। क्लियर? तो ये सब एक्सप्लेन किया है मैंने आपको, बुक में भी दिया है। आप वो लेक्चर अगर आपने देखा है तो आप इसको आंसर कर पाओगे, उसी तरह से आपको सेम इसको आंसर करना है।
बहुत छोटा सा है, पढ़ लेना। अगर लग रहा है कि नहीं समझ में आ रहा, फिर भी डाउट आ रहा है, तो मुझसे पूछ लेना कमेंट सेक्शन में। Is that clear? इसमें कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो एक इसमें फ्लो चार्ट बना देना, एक इसमें पूरा टेबल बना देना। टेबल भी कैसे बनाना है वो भी एक बार बिल्कुल ब्रीफ में बता दे रही हूँ, देख लो यहाँ पे, ठीक है। जिसको नहीं पता है उसको तो एटलीस्ट बता ही दूं। देखो आपको क्या करना है, just draw a line here and here. अगर दो ही क्लासिफिकेशन कर रहे हो तो फिर दो ही करना, ठीक है। मैं दो चार लिख के बता दे रही हूँ, वैसे ही आप कर लेना उसको, ठीक है। देखो अब यहां पर आपको क्या लिखना है, थेरेपी। अब जैसे यहां पर आपने लिखी बिहेवियर थेरेपी, यहाँ पे आपने लिखा ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी। अगर आपको बायोमेडिकल भी लिखनी है, साइकोडायनेमिक भी लिखनी है, तो उसको भी नीचे लिख लेना अगर लिखना है तो, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बार बार बोल रही हूँ, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखना कॉजेस, कि क्या कारण है, फिर उसके बाद में कौन सा ट्रीटमेंट यूज किया जाएगा, ठीक है। फिर थेराप्यूटिक रिलेशनशिप किस तरह की रहेगी, फिर यहाँ पर कितना ड्यूरेशन में जो है वो रिलीफ मिल जाएगा, फिर क्या सारी चीजें थी जिसकी वजह से प्रॉब्लम कंटिन्यू बनी रही। तो ऐसे करके आपके छह कॉलम बनेंगे, सिक्स कॉलम्स बनेंगे टोटल, क्योंकि सिक्स क्वेश्चंस हैं या सिक्स बेसिस हैं जिसके बेसिस पर हम इन टाइप्स को डिफाइन करते हैं, तो सिक्स कॉलम्स आपके बन जाएंगे। अब एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे बिहेवियर थेरेपी है, तो बिहेवियर थेरेपी क्यों हुई, क्या कारण है कि आपको जो है थेरेपी देने की जरूरत पड़ी, क्या प्रॉब्लम थी, तो हमने लिख दिया फॉल्टी लर्निंग, ठीक है। हमने क्या लिख दिया, फॉल्टी लर्निंग। आप ट्रीटमेंट करोगे तो क्या यूज करोगे, तो बिहेवियर थेरेपी यूज करेंगे, जिस थेरेपी में हम इस फॉल्टी लर्निंग को चेंज करने की कोशिश करेंगे, लर्निंग करवा के, अच्छी लर्निंग करवा के, तो वो यहाँ पर लिख दोगे। थेराप्यूटिक रिलेशनशिप कैसा रहेगा, तो क्लाइंट और जो है पेशेंट के बीच में किस तरह का रिलेशनशिप वो फॉलो कर रहे हैं वो आप लिखोगे। कितना ड्यूरेशन में ठीक हो जाएगा, तो दस से बारह सेशंस लगेंगे, ठीक है। ये सब कुछ लिखना है आपको, इसी तरह का एक टेबल आपका बनेगा। अगेन I am saying कि मैंने एक्सप्लेन करा है आपको जब चैप्टर पढ़ाया था, आपने देखा तो बहुत अच्छी बात, नहीं देखा तो देख लेना और उसको कर लेना। क्लियर? इसको प्रैक्टिस करोगे तभी क्वेश्चन को आंसर कर पाओगे। फाइन, आगे बढ़ते हैं, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर थ्री। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं, ठीक है। ये आ जाएंगे ना एग्जाम में, फिर आप बैठे रह जाओगे क्या करूं क्या नहीं लिखूं, तो इसलिए प्रैक्टिस कर लेना, और मुझे पता है आप लोग प्रैक्टिस कर लोगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री, A therapist ask the client to reveal all his or her thoughts including early childhood experiences. एक थेरेपिस्ट है, उसने अपने क्लाइंट को बोला कि जो भी सारे थॉट्स आपके अंदर चलते हैं, जो इवन आपने अपने चाइल्डहुड में भी एक्सपीरियंस किए थे जब आप छोटे रहे होंगे, वो सारे थॉट्स आप मुझे बताओ। जो भी आपके मन में चलता है, जो भी आप सोचते हो, चाहे आपके चाइल्डहुड से रिलेटेड हो, चाहे आज की लाइफ से रिलेटेड हो, वो सब कुछ आप मुझे रिवील करो। ऐसा किसने कहा? थेरेपिस्ट ने कहा अपने क्लाइंट से या पेशेंट से। Describe the technique and type of therapy being used. किस तरह की टेक्निक या कौन से टाइप ऑफ टेक्निक यहाँ पर यूज की जा रही है। अब सोचो इस तरह का इनडायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा तो कैसे आंसर करोगे? तो उसके लिए कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है ना। कंसेप्ट अगर पता होगा कि ऐसा कौन सी थेरेपी में होता है तभी आप उस थेरेपी को एक्सप्लेन कर पाओगे। वो आपसे डायरेक्टली नहीं बोल रहे कि उसको एक्सप्लेन करो। क्लियर? तो ये आपको यहाँ पर क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। अब ये क्वेश्चन किसने पूछा? आपकी एनसीईआरटी ने पूछा। एनसीईआरटी ने आपसे क्वेश्चन तो पूछ लिया इसमें, लेकिन अगेन I am saying कि जो साइकोडायनेमिक वाला पार्ट है वो आपके बुक में से हटा दिया गया है। मतलब मेरा ये है कि जो आपकी बुक को उन्होंने रेशनलाइज किया है ना, वो प्रॉपरली रेशनलाइज नहीं है। उनने चैप्टर में से टॉपिक हटा दिया, लेकिन क्वेश्चन आंसर्स में वो क्वेश्चन आपसे उसी टॉपिक का पूछ रहे हैं। क्लियर? अब इसीलिए मैंने आपको पढ़ाया। एक बार मुझसे कोई स्टूडेंट पूछ रहा था, मैम आपने साइकोडायनेमिक क्यों पढ़ाया? क्योंकि साइकोडायनेमिक तो एग्जाम में आना ही नहीं है, इसलिए पढ़ा दिया कि एटलीस्ट आपको वो पता रहे। अभी अभी उन्होंने ड्रॉप किया है उसको, मान लो कहीं से घुमा फिरा के अगर उन्होंने क्वेश्चन दे दिया तो एटलीस्ट आप आंसर करने की कंडीशन में तो रहो। क्लियर? मतलब उस एक चीज को आप हैंडल कर पाओ, तो उसके लिए मैंने पढ़ाया है साइकोडायनेमिक। मैं इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको बता रही हूँ। मैं आपको यही सजेशन दूंगी कि अगर टाइम मिल जाए तो एक बार साइकोडायनेमिक को भी पढ़ लेना। बहुत सिंपल है, बहुत, इवन सबसे ज्यादा इजी साइकोडायनेमिक ही है। ठीक है, तो ये जो कंडीशन है ये साइकोडायनेमिक थेरेपी में यूज की जाती है। साइकोडायनेमिक थेरेपी को सिगमंड फ्रॉइड ने दिया था। आपको याद भी होगा हमने चैप्टर नंबर थ्री में सिगमंड फ्रॉइड को पढ़ा हुआ है। इड, ईगो, सुपर ईगो, ये सारी चीजें पढ़ी है ना। ये किस में था? साइकोडायनेमिक में ही तो था। साइकोडायनेमिक किसने दी थी? सिगमंड फ्रॉइड ने। तो यहाँ भी लिखना है कि सिगमंड फ्रॉइड ने दिया था, बाद में कार्ल जंग ने उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। तो साइकोडायनेमिक थेरेपी जो है वो कहीं ना कहीं साइक यानी हमारे अंदर जो इंटरनल कन्फ्लिक्ट्स वगैरह चल रहे होते हैं हमारे थॉट्स को लेके, उससे रिलेटेड होता है। इसमें फ्री एसोसिएशन और ड्रीम इंटरप्रिटेशन दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो की जाती हैं। ड्रीम फ्री एसोसिएशन और ड्रीम इंटरप्रिटेशन क्या होता है? देखो, फ्री एसोसिएशन जो अभी क्लाइंट थेरेपिस्ट ने किया, थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को बोलता है जो आप मतलब ऐसे बोलता है उसको कि आप वो उसको बुलाएगा अपने थेरेपी सेशन के लिए, उसको बोलेगा आओ बिल्कुल काम हो जाओ, रिलैक्स हो जाओ। फिर एक काउच रहेगा, उसको बोलेगा इस पे ले डाउन कर जाओ, आराम से लेट जाओ, अपनी आंखें क्लोज कर लो, ठीक है, आईज क्लोज कर लो, मतलब आंखें बंद कर लो और उसके बाद में बिल्कुल रिलैक्स फील करो। और अब तुम्हारे मन में जो भी सारे थॉट्स आते हैं वो मुझे बता दो, ठीक है। तो धीरे धीरे करके क्लाइंट जो है वो रिवील करना स्टार्ट करेगा। जैसे जैसे वो रिवील करेगा तो धीरे धीरे करके जो है वो अपने सारे थॉट्स अपने थेरेपिस्ट के साथ में शेयर करेगा। थेरेपिस्ट यहाँ पर अपने क्लाइंट को बिल्कुल भी जज नहीं करेगा और फिर उसके बाद में वो फ्रीली अपने आप से एसोसिएट कर पाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे अनकॉन्शियस माइंड में भी चल रही होती हैं। अनकॉन्शियस माइंड मतलब वहाँ पर जिसको बा-, जिसको लेके हम अवेयर ही नहीं होते हैं, अनअवेयर हैं हम, तो वो सारी चीज़ें भी जो है थेरेपिस्ट बाहर निकलवा लेता है हमसे और फिर उसके बाद में हम अपने आइडियाज़ अपने थॉट्स के साथ में फ्रीली एसोसिएट करते हैं। क्लियर? तो इस तरह से जो है फ्री एसोसिएशन होगा और इस तरह से थेरेपिस्ट जो है वो इंटरप्रेट नहीं करेगा, फ्रीली आइडियाज़ को फ्लो होने देगा और इसके थ्रू जो है क्लाइंट जो है एक अनसेंसर्ड वर्बल नैरेटिव अपना बता पाता है। मतलब कि जैसे बहुत बार हम कोई चीज़ बोलते हैं तो कोई हमें टोक सकता है, रोक सकता है कि नहीं ये चीज़ गलत है, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को टोक ही नहीं रहा, उसको रोक ही नहीं रहा, है ना। तो इस तरह से जो है वो थेरेपिस्ट अपने सारी चीज़ों को बोल पाता है। ड्रीम इंटरप्रिटेशन के अंदर क्या होता है, क्लाइंट को बोला जाता है, अब ये फ्री एसोसिएशन हो गया, उसने अपने सारे थॉट्स बताए और जो क्लाइंट थेरेपिस्ट है उसने सब कुछ नोट कर लिया। अब थेरेपिस्ट अपने क्लाइंट को बोलेगा ठीक है आप धीरे धीरे अपनी आईज ओपन करो, आप धीरे धीरे जो है उठना स्टार्ट करो। अब जब वो वेकअप होगा, मतलब जब वो उठ जाएगा तो उसको एक पेपर देगा, पेपर पे बोलेगा लिखने के लिए। क्या लिखने के लिए? Write down his dream upon waking up. जब भी वो उठता है तो क्या सारे सपने, क्या सारी चीजें उसके मन में रहती हैं या क्या वो सोच रहा होता है, ठीक है, मतलब जो भी था उसके मन में वो तो हमने निकलवा लिया, आई वो स्लीप मतलब सो रहा है। अभी जब वो उठा तो फिर हमने कहा आप अपने ड्रीम्स वगैरह जो भी आपके मन में आते हैं वो आप भी लिखो। तो इस तरह से अनकॉन्शियस की चीजें भी हम उससे नोट करवा लेंगे। तो अनकॉन्शियस कॉन्शियस दोनों माइंड के बारे में हमको पता चल जाएगा, उसके थॉट्स के बारे में हमको पता चल जाएगा। और फिर उसके बाद में जो, अ, थेरेपिस्ट है, थेरेपिस्ट यहाँ पे क्या एक चीज़ करेगा, उन सारी चीज़ों को समझ के, उन सारे थॉट्स को समझ के जो भी उसने इस पूरी थेरेपी में ट्रीटमेंट में ऑब्जर्व किया होगा वो अपने क्लाइंट को बताएगा कि आपके अंदर ये सारे थॉट्स हैं जो कहीं ना कहीं आपको परेशान करते हैं, नेगेटिविटी आपके अंदर लाते हैं, तो उसमें कोई किसी तरह की काउंसलिंग उसको देनी होगी तो वो सारी चीज़ें उसको प्रोवाइड करेगा। सबसे ज़्यादा टाइम अगर किसी थेरेपी में लगता है तो वो साइकोडायनेमिक में लगता है। कभी-कभी साइकोडायनेमिक थेरेपी में एक दो साल भी लग जाते हैं, ठीक है। तो साइकोडायनेमिक थेरेपी जो होती है वो टाइम टेकिंग थेरेपी होती है। अब मैंने आपको थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है, पूरा पूरा एक्सप्लेन मैंने चैप्टर में किया है, ठीक है। जो मुझे पता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने नहीं पढ़ा है, क्योंकि आपको भी यही चीज़ पता है कि साइकोडायनेमिक नहीं आ रही है तो नहीं पढ़ना है।
वो ठीक है, नहीं आ रही है मत पढ़ो, अगर कुछ भी आ गया तो एटलीस्ट उसको एक बार देख लो और बस समझ लो। रटने को मैं नहीं बोल रही हूँ, एक बार देख लो समझ लो कि मान लो एग्जाम में आ गया तो एटलीस्ट मैं कुछ तो लिख ही पाऊंगा, हालांकि वो देंगे नहीं, ठीक है, लेकिन एटलीस्ट देखो, आप देख रहे हो ना एनसीईआरटी में भी उनने क्वेश्चन उसको रखा हुआ है, हालांकि वो टॉपिक हट गया लेकिन क्वेश्चन उनने अभी भी उसमें रखा है, ठीक है। तो ये ध्यान रहेंगी ये चीजें। chapter 5 का याद रखोगे ना कि कौन कौन से टॉपिक हटे हैं। बायोमेडिकल हटा है और साइकोडायनेमिक भी उन्होंने हटा दिया है, मतलब ये दो टॉपिक्स उन्होंने ड्रॉप कर दिए हैं। चैप्टर इतना बड़ा था उसको थोड़ा सा छोटा कर दिया है। क्लियर, यहां तक आ रहा है समझ में? आगे बढ़े और आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये है क्वेश्चन नंबर 4 जो कि आपका फेवरेट, जो कि है बिहेवियर थेरेपी से, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है discuss the various techniques used in behaviour therapy. Behaviour therapy में कौन कौन सी टेक्निक्स यूज होती हैं वो यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। क्लियर? देखो, various techniques of behaviour modification are as follows. ये सीधा क्वेश्चन का आंसर स्टार्ट कर दिया, बट हमने तो कहा था कि डायरेक्ट स्टार्ट नहीं करेंगे, एक इंट्रोडक्शन देंगे। तो इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे? ऑब्वियस है कि बिहेवियर थेरेपी ही लिखोगे, तो इसी का मीनिंग थोड़ा सा बता देना इंट्रोडक्शन में, ठीक है, कि बिहेवियर थेरेपी क्या होती है। तो बिहेवियर थेरेपी जो है वो उन पेशेंट्स के लिए यूज की जाती है जिनके बिहेवियर में किसी तरह के डिसऑर्डर्स हमको देखने को मिलते हैं जो फॉल्टी लर्निंग की वजह से हो गए होते हैं। हम जो भी बिहेव करते हैं वो कहीं ना कहीं से हम लर्न करके ही आ, मतलब हम जो भी उसको सीख रहे हैं तो देख के ही सीख रहे हैं, कहीं ना कहीं से हमने देखा, उसको सीखा और फिर हमने उसको अपने बिहेवियर में यूज करना स्टार्ट कर दिया। तो बहुत बार हमारे अंदर कुछ फॉल्टी लर्निंग हो जाती है जिसकी वजह से हमारे बिहेवियर में प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। उन्हें चेंज करने के लिए जो है बिहेवियर थेरेपी यूज की जाती है। तो पहले थोड़ा सा इसको क्या करोगे, डिस्क्राइब करोगे ब्रीफ में, डिस्क्राइब इन ब्रीफ क्या मीनिंग ऑफ बिहेवियर थेरेपी। फिर हम आएंगे कि कौन कौन सी टेक्निक्स इसके अंदर यूज की जाती हैं, ठीक है। तो वैसे तो इसके अंदर ये positive reinforcement, aversive, negative, token money, ये सारा आपको दिया है, differential reinforcement, systematic desensitization, reciprocal inhibition, modelling, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर इंक्लूड करना है। इसी के साथ साथ बिहेवियर में कुछ और चीजें भी यूज की जाती हैं, जैसे कि रेटिंग स्केल, ठीक है, ये सब पढ़ा है हमने, रेटिंग स्केल हो गया, ऑब्जर्वेशन हो गया, ठीक है, और भी दो चार चीजें आपके बिहेवियर को लेके यूज करते हैं, ठीक है। तो कौन कौन सी टेक्निक यूज करेंगे बिहेवियर थेरेपी के लिए वो आप ये भी इसके अंदर लिखोगे। मैं अभी आपको सारी बता दे रही हूँ क्या क्या आपको लिखना है। तो पहली है आपकी नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। नेगेटिव रीइंफोर्समेंट के अंदर क्या होता है, undesired response with an outcome that is painful और not liked.
एक होता है रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट को ऐसे समझो, जब हम कोई छोटे बच्चे को पोयम लर्न करवा रहे होते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं कि अगर आपने ये पोएम को लर्न कर लिया और आपने मुझे इसे सुना दिया तो मैं आपको एक चॉकलेट दूंगी। तो चॉकलेट क्या है? एक रीइंफोर्समेंट, जो कहीं ना कहीं एक तरह का अप्रेजल है, जो जब हम अपने चाइल्ड को देंगे तो वो इस चीज़ को सीखेगा कि हाँ मुझे जो है अगर मैं जो भी काम बोला जाता है वो करूँगा तो मुझे मेरी फेवरेट चीज़ दी जाएगी जो शायद चॉकलेट है। क्लियर? अब बच्चे ने पोएम सुना दी, आपने उसको चॉकलेट दे दी। नेक्स्ट टाइम आपने उसको कोई और चीज़ सिखाई, आपने उसको कोई दूसरी पोएम सिखाई और आपने कहा कि अगर जो है आप इसको लर्न कर लोगे तो मैं आपको आज और बड़ी चॉकलेट दूंगी। तो that is a kind of positive reinforcement. Negative reinforcement ऐसा होता है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसा आसपास में स्टिमुली है, सराउंडिंग है जो आपको अच्छी नहीं लग रही है, ठीक है, जो आपको पसंद नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तो आप क्या करते हो, वुलन क्लोथ्स को पहन लेते हो। तो बहुत ज़्यादा ठंडी है तभी तो आपने क्या करा, अपने आप को जो है वार्मथ प्रोवाइड करी बाय the cloth. Clear? तो ये काइंड ऑफ ऐसा रीइंफोर्समेंट जो हमें पसंद नहीं आ रहा है। It refers to following an undesired response with an outcome that is painful or not liked. तो reinforcement दो तरह का होता है, एक पॉजिटिव होता है जो हमें उस काम को करने के लिए और ज़्यादा बढ़ावा देता है, एक नेगेटिव होता है जो चीज़ हमें पसंद नहीं होती है लेकिन हम उसको भी कर रहे होते हैं। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट होता है, ठीक है। अवर्सिव कंडीशनिंग ये होती है जब repeated association of undesired response with an aversive consequences, मतलब आप कोई भी चीज़ करोगे तो उसका कुछ रिजल्ट भी आपको वैसा ही मिलेगा, तो ये अवर्सिव के अंदर होता है। टोकन इकोनॉमी के अंदर क्या होता है कि behavioural problems can be given as a token as a reward every time. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई छोटा बच्चा है, आप उसको डेली बोलते हो कि आप मुझे डेली एक न्यू पोएम लर्न करके मुझे सुनाओगे। जितनी बार वो आपको पोएम सुना देता है आप उसको एक टोकन देते हो, ठीक है। टोकन कुछ भी हो सकता है, एक कोई कार्ड भी हो सकता है, कोई एक कॉइन भी हो सकता है जो आप उसको डेली देते हो। जब भी वो आपको सुनाता है आप उसको टोकन देते हो, जब भी वो आपको सुनाता है आप उसको टोकन देते हो, जिस दिन नहीं सुनाता आप उस दिन टोकन नहीं देते हो। तो उसको अब ये टोकन कलेक्ट करने की थोड़ी सी वो हो जाएगी कि हाँ यार मुझे टोकन मिलेगा तो मैं पोएम को लर्न कर लेता हूँ, तो उसके अंदर आप लर्निंग करवा रहे हो। ऐसे करके एक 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 करके सारे टोकन्स को कलेक्ट करके एक दिन उसके पास में ढेर सारे टोकन हो जाते हैं और उनको वो यूज करके एक दिन जो है कोई अपने लिए चीज़, कोई भी अपने लिए सामान, कोई भी चॉकलेट जो भी उसको पसंद है वो खरीद लेता है। तो टोकन इकोनॉमी भी एक तरह का अप्रेजल ही होता है जो धीरे धीरे करके जो है दिया जाता है। डिफरेंशियल रीइंफोर्समेंट, इसके अंदर क्या होगा, unwanted behaviour can be reduced and wanted behaviour can be increase. तो जो चीज़ हमको नहीं चाहिए हम उसको रिड्यूस करवा देंगे, जो चीज़ हमको चाहिए हम उसको इंक्रीज करवा देंगे। जैसे पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट होगा वांटेड बिहेवियर के लिए, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट होगा अनवांटेड बिहेवियर के लिए। इसके लिए एक और मेथड जो यूज होगी वो होगी positive reinforce the wanted behaviour and ignore the unwanted behaviour. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई छोटा बच्चा है, वो अपने पेरेंट्स से जिद कर रहा है मूवी देखने के लिए। अब पेरेंट्स उसको नहीं ले जा पाए मूवी दिखाने के लिए, तो वो रोने लग जाता है, चिल्लाने लग जाता है, खाना खाना छोड़ देता है। अब हमको अगर उसका ये बिहेवियर चेंज करवाना है तो हम क्या करेंगे कि जितनी भी बार हम उसको मूवी मतलब जितनी भी बार वो नॉर्मली हमसे बिना रोए बिना जिद करे बोलेगा कि मुझे मूवी दिखाने लेके चलो, तो उसको पेरेंट्स मूवी दिखाने के लिए ले जाएंगे। तो ये क्या है, ये पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है, क्योंकि हमको ऐसा ही बिहेवियर चाहिए कि बच्चा रोए नहीं, जिद नहीं करे, शांति से अपनी बात को बोले। और जितनी भी बार वो रो रहा है या जिद कर रहा है, हम उतनी बार उसको मूवी दिखाने नहीं ले जाएंगे। तो अनवांटेड बिहेवियर के लिए हम क्या देंगे, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। तो अभी नेगेटिव पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट समझ में आया। जो काम हम चाहते हैं हम उसके लिए पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट देते हैं, जो काम हम नहीं चाह रहे हम उसके लिए नेगेटिव रीइंफोर्समेंट देंगे, ठीक है। तो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कैसा है कि मान लो बच्चा जिद कर रहा है तो हमने उसका वो काम ही नहीं करा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आ, हमने बच्चे को बोला कि आप हमको पोएम सुनाना, बच्चे ने पोएम नहीं सुनाई तो हम उसको चॉकलेट नहीं देंगे, तो that is a kind of negative reinforcement. Clear? तो यहाँ से बच्चे को एक सीख तो मिलेगी ना कि मैं अगर पोएम नहीं सुनाऊंगा तो मुझे चॉकलेट नहीं मिलेगी, तो मुझे पोएम सुनाना है। क्लियर? तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट होता है, जिसे डिफरेंशियल रीइंफोर्समेंट भी बोला जाता है। सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन एक ऐसी टेक्निक है जो वॉल्प ने दी थी। इसमें फोबियाज वगैरह जो इरेशनल फियर्स होते हैं ना, उन्हें ट्रीट किया जाता है। बहुत बार आप देखोगे कुछ लोगों के अंदर एक काइंड ऑफ फियर जो है वो बैठ जाता है, किसी को छिपकली से होगा, किसी को स्नेक्स से होगा, किसी को एनिमल्स को देख के होगा, किसी को किसी भी चीज से हो सकता है, पानी को देख के भी हो सकता है, ऊंचाई को देख के भी हो सकता है, है ना, हाइट को देख के। तो ये अलग अलग ऐसे फियर्स होते हैं जो लोगों के अंदर होते हैं। तो थेरेपिस्ट यहाँ पे क्या करेगा, क्लाइंट को रिलैक्स कर देगा और क्लाइंट को जो है धीरे धीरे करके उसके बारे में सोचने के लिए बोलेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी को स्नेक्स से डर लगता है तो धीरे धीरे उसको उसके बारे में सोचने के लिए बोलेगा, धीरे धीरे थोड़ा सा उसको स्नेक्स के साथ में रिलेट करना स्टार्ट करेगा, मतलब स्नेक्स लाके उसके पास में नहीं रख देगा, लेकिन धीरे धीरे उसके उस फोबिया, उस डर को हटाने की, मिटाने की कोशिश करेगा। अगर लगेगा कि क्लाइंट बहुत ज्यादा जो है आ, मतलब फियरफुल सिचुएशन में हो गया है, बहुत ज़्यादा टेंशन उसके ऊपर देखने को मिल रहा है, तो वो वहां पर उसकी थिंकिंग को स्टॉप कर देगा, फिर उसे बोलेगा उसके बारे में मत सोचो, लेकिन धीरे धीरे करके उस, उस फियर को दूर करेगा। इसे ही सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन कहा जाता है। जैसे किसी किसी को हाइड्रोफोबिया होता है, पानी से डर लगता है, तो उनके उस फोबिया को हटाने के लिए उन्हें जो है पानी के साथ में ही कुछ कुछ चीज़ें करवाई जाती हैं, पानी के पास में उनको लेके जाया जाता है, वहाँ पर उनको कुछ कुछ चीज़ें सिखाई जाती हैं और थिंकिंग करवाई जाती है, जो भी डर उनके माइंड में है वाटर को लेके उसको धीरे धीरे दूर करवाया जाता है, जिसे सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन कहा जाता है। मैंने इसमें जितने भी एग्जाम्पल्स दिए हैं वो एग्जाम्पल्स भी आप अपने आंसर के अंदर इंक्लूड कर सकते हो। मैंने आपको इसमें बिहेवियर रेटिंग जो है एक टेक्निक यूज की जाती है, क्योंकि देखो इन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा है, various techniques used in behaviour therapy, तो अलग अलग टेक्निक्स यूज होती हैं, बिहेवियर रेटिंग भी टेक्निक यूज की जाती है, ठीक है, ऑब्जर्वेशन टेक्निक भी यूज की जाती है, ठीक है। जैसे रेसिप्रोकल इनहिबिशन है, रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल इनहिबिशन के अंदर क्या होता है कि दो म्यूचुअली अपोजिंग फोर्सेस प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, जो वीकर फोर्स को इनहिबिट कर देती है। मतलब for example, relaxation response is first built up and mildly anxiety provoking scene is imagined, though which the anxiety is overcome by the relaxation. एक, अ, जो है ऐसी सिचुएशंस क्रिएट की जाएंगी कि एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें आपको डर लग रहा है, एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें आप बिल्कुल रिलैक्स्ड फील कर रहे हो, किसी तरह का कोई भी डर नहीं लग रहा। तो ऑब्वियस है दोनों में से आप कौन सी चूज, कौन सी को चूज करोगे जिसमें आपको रिलैक्स्ड फील हो रहा है। तो एक फोर्स दूसरी फोर्स को कम कर दे रही है, that is known as reciprocal inhibition का प्रिंसिपल। Is that clear? तो ये आपको यहाँ पर नोट करना है। फिर है नेक्स्ट आपका मॉडलिंग। अब मॉडलिंग भी एक तरह की बिहेवियर टेक्निक है, है ना, जिसके थ्रू क्या किया जा सकता है, थेरेपी की जा सकती है। मॉडलिंग में क्या होगा, it is a procedure when the client learns to behave in a certain way by observing the behaviour of a role model और the therapist who initially acts as a role model. मतलब, अ, फॉर एग्जाम्पल आपको कोई पर्सन पसंद है जो आपका रोल मॉडल है। रोल मॉडल क्या होता है पहले समझते हो ना आप लोग। पसंद is different thing, मतलब आप किसी को लाइक करते हो। रोल मॉडल is something जिसे आप, अ, क्या बोलेंगे हम, जिसे आप फॉलो करते हो, ऐसे मान सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अ, कुछ लोगों के लिए Shahrukh Khan is a role model, ठीक है। तो अब ये शाहरुख खान जो है वो उसको पूरा फॉलो करेंगे, वो जिस तरह से रहता है, जिस तरह से चलता है, जिस तरह से बोलता है, जो भी सारी चीज़ें खाता है, सब कुछ उसको फॉलो करने लग जाते हैं। तो एक हमारी लाइफ का सबका एक रोल मॉडल होता है, किसी का भी कोई भी हो सकता है, है ना। आपके लिए भी कोई होगा जो आपका रोल मॉडल होगा, जरूरी नहीं वो कोई एक्टर या एक्ट्रेस हो, वो कोई भी हो सकता है, वो कोई पॉलिटिशियन हो सकता है, सोशल वर्कर हो सकता है, कोई भी, आपकी फैमिली में आपकी मम्मी पापा कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। तो हम सबके जो है वो रोल मॉडल हुआ करते हैं। अब बहुत बार क्या होता है, लर्निंग जो होती है ना वो अपने उस रोल मॉडल के बिहेवियर को ऑब्जर्व करके भी की जा सकती है। तो जैसे फॉर एग्जांपल मान लो, मान लो, अ, ये जो हमारा क्लाइंट है, ठीक है, ये हमारा क्लाइंट है, रुको हमारा क्लाइंट अभी दिख नहीं रहा है, क्लाइंट को थोड़ा सा दिखने दो। हाँ, तो ये जो है ये हमारा क्लाइंट है, ठीक है। अब मान लो इसको हमने कोई रोल मॉडल बना दिया, इसका, इसका कोई रोल मॉडल है, ये पर्सन इसका रोल मॉडल है, ये भी एक पर्सन है, ये भी एक पर्सन है, मैं थेरेपिस्ट हूँ, मैं मेरे क्लाइंट को लर्निंग करवा रही हूँ। तो मैंने मेरे क्लाइंट को कहा कि देखो आपका जो रोल मॉडल है उसको आप देखो। अब रोल मॉडल को फॉर एग्जांपल इसमें हमने एक चीज़ पढ़ी हुई है क्लास 11th learning में, आपको याद होगा तो, कि कुछ बच्चों को एक मूवी दिखाई जाती है जिस मूवी के अंदर एक छोटा बच्चा होता है जो टॉयज को के साथ में अग्रेसिव बिहेवियर कर रहा होता है। तो अलग-अलग जगह अलग-अलग मूवी दिखाई जाती है अलग-अलग स्टूडेंट्स को, फिर उनका बिहेवियर देखा जाता है कि वो उस बच्चे को देख के क्या करते हैं। तो कुछ बच्चे अग्रेसिव हो जाते हैं, कुछ बच्चे अग्रेसिव नहीं होते हैं। तो ये अपने रोल मॉडल को देखेगा, वो जैसा करेगा ये भी वैसा ही करने लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से भी जो है मॉडलिंग करवा के लर्निंग की जाती है और फॉल्टी बिहेवियर को चेंज किया जाता है। तो मुझे बताओ कि तुम लोगों को इतना सब कुछ समझ में आया या नहीं?
आया? ठीक है, ये जितनी भी टेक्निक्स दी है ना बुक के अंदर, ये सारी की सारी आपको लिखनी है। Is that clear? ये लिख पाओगे, कोई दिक्कत तो नहीं होगी, कोई डाउट तो नहीं आएगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ जो है आपको अपने इस क्वेश्चन के आंसर में नोट करना है। बिहेवियर, बिहेवियर थेरेपी थोड़ा बताओ, फिर पूरी टेक्निक्स बताओ। टेक्निक्स का एक फ्लो चार्ट भी बना सकते हो, फ्लो चार्ट बनाने के बाद भी एक एक करके एक्सप्लेन कर सकते हो। फ्लो चार्ट देखो एज सच कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, इट इज़ जस्ट कि आप फ्लो चार्ट बना देते हो ना तो कुछ चीज़ें हाईलाइट हो जाती हैं, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे कुछ लिखा है, अब लिखा तो बहुत सारा है, लेकिन ये दो चीज़ें मैंने हाईलाइट कर दी तो आपको दिख रहा है कि ये दो मेजर पॉइंट्स हैं जो मैंने अपने आंसर के अंदर इंक्लूड करे हैं। तो जब आप लोग भी हाईलाइट करते हो तो जब भी जो आपका टीचर होता है, जो भी एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं, उनको दिख जाएगा कि आपने क्या-क्या सारे पॉइंट्स रीड मतलब इंक्लूड किए हुए हैं, उन्हें एक एक पॉइंट रीड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Is that clear? Fine. अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि जो भी एग्जामिनर है वो आपकी पूरी ऐसे लाइन पढ़ेगा कि psychological distress develops due to negative experiences provided this and that and ये वो पूरा एक एक लाइन पढ़ेगा, ऐसा वो कुछ नहीं करता। वो देख लेते हैं, उनको इतना एक्सपीरियंस होता है, वो देख के समझ जाते हैं आपने कितना लिखा होगा कितना नहीं लिखा होगा, है ना। तो उसके लिए आपको उन्हें और अच्छा दिखाना है अपने आंसर को, ठीक है। चलो question number 5, explain with the example, uh, with the help of an example how cognitive distortions take place. समझ में आया? आपको बताना है एग्जाम्पल को यूज करते हुए कि जो कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस होते हैं वो कैसे होते हैं, ये आपको एक्सप्लेन करना है। मैंने आपको क्या बताया था, बिहेवियर थेरेपी के अंदर कॉग्निशन भी आता है। तो हमारा कॉग्निशन क्या होता है बेसिकली, किस तरह से हम चीज़ों को समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं, जान रहे हैं, थिंकिंग कर रहे हैं, उनके बारे में डिसीजंस ले रहे हैं, प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं, ये सब कुछ हमारा कॉग्निशन के अंदर आता है। तो बहुत बार हमारे कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस हो जाते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हम सोच लेते हैं जो कहीं ना कहीं नेगेटिव होती हैं सेंस में। तो कैसे ये नेगेटिव डिस्टॉर्शंस बनते हैं या कैसे these take place, ये आपको एक्सप्लेन करना है कुछ एग्जाम्पल्स को यूज करते हुए। तो ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, आप लोग इजीली कर लोगे, है ना, इतना तो आपको आता ही है। देखो हमको बताना है कि साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस जो है वो बेसिकली किन चीज़ों से होते हैं। आपको याद होगा हमने चैप्टर नंबर 3 पढ़ा है, पहले कहा था मैंने ये सब याद करके रखना, मैं पिछली चीजें याद कराऊंगी। चैप्टर नंबर 3 में हमने स्ट्रेस पढ़ा था, हमने देखा था स्ट्रेस का कारण क्या होता है, कारण होता है नेगेटिव थॉट्स, ठीक है। देखो नेगेटिव थॉट्स जैसे ही आपके अंदर आते हैं ना, आपकी बॉडी के अंदर कुछ हार्मोन्स रिलीज होना स्टार्ट होते हैं। ये जो हार्मोन्स होते हैं ना, ये आपको स्ट्रेस प्रोवाइड करते हैं, यही स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। तो कुछ नेगेटिव एक्सपीरियंसेस लाइफ में, कुछ नेगेटिव चीजें जो भी चाहे फैमिली में हो, सोसाइटी में हो, ये कहीं ना कहीं हमें साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस दे रही होती हैं। इनकी वजह से हमारे अंदर कुछ नेगेटिव थॉट्स डेवलप हो जाते हैं और यही नेगेटिव थॉट्स होते हैं जिनकी वजह से हमें साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। रेसिज्म समझते हो? रेसिज्म क्या होता है? काला गोरा ये सारी चीजें हैं ना, आप ब्लैक हो, आप वाइट हो, आप ब्राउन हो, ये सारी चीजें। तो ये हमने देखा है कि बहुत ज्यादा होता है कि कोई ब्लैक है, कोई वाइट है, किसी का कलर ऐसा है, इस तरीके से। अब हमने देखा है फैमिली सोसाइटी में बहुत बार ये चीज़ें हम सबने एक्सपीरियंस की होंगी कि जो गोरा होगा तो उसको तो बहुत अच्छा माना जा रहा है, ये तो कितना सुंदर है, ये तो बहुत गोरा है। किसी का थोड़ा सा डार्क शेड होगा तो बोलेंगे अरे इसका तो डार्क शेड है, तो उसको जो है उसी नाम से बुलाने लग जाएंगे, उसको जो है चिढ़ाने लग जाएंगे, ये सारी चीज़ होती है। अब देखो जो बच्चे होते हैं ना, छोटे बच्चे, उनके ऊपर इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने लग जाता है। फैमिली सोसाइटी की बात करी हमने, इसलिए एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल्स आप लोग भी अपने हिसाब से इंक्लूड कर सकते हो, मैं समझाने के लिए एग्जाम्पल दे रही हूँ। अब बहुत बार हमने देखा है जैसे किसी का डार्क शेड होगा तो उसको जो है वैसे ही बोलने लग जाएंगे, उसको चिढ़ाने लग जाएंगे उस नाम से, ठीक है। अब ये छोटे बच्चों के अंदर ये चीज़ बैठ जाती है दिमाग में। चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस बहुत ट्रॉमा क्रिएट करते हैं लाइफ के अंदर, ठीक है। और बच्चे ने चाइल्डहुड में यही सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करी, उसने यही सब कुछ सुना कि जो है मैं डार्क हूँ, मेरा जो है स्किन कलर जो है वो बहुत ही डार्क शेड है, तो शायद मैं अच्छा नहीं दिखता हूँ। अब यहाँ से कुछ नेगेटिव एक्सपीरियंस की वजह से नेगेटिव थॉट्स उसके मन में आने लग गए कि मैं तो है बहुत ही अगली दिखता हूँ, मैं तो सुंदर ही नहीं हूँ, मुझे तो कोई प्यार ही नहीं करता, मैं किसी के लिए भी अच्छा नहीं हूँ, मुझे कभी कोई पसंद नहीं करेगा, मैं बहुत ही स्टूपिड हूँ। क्लियर? इस तरह के थॉट्स उसके मन में आने लगे। धीरे धीरे वो बड़ा होता चला गया, यही थॉट्स और ज्यादा ग्रेव होते चले गए, मतलब और ज्यादा जो है उसको स्ट्रांग होने लगे इस तरह के थॉट्स। अब नेगेटिव थॉट्स उसके मन में आते जा रहे हैं। ये जो नेगेटिव थॉट्स हैं यही कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस को दिखाते हैं। अब उसके मन में ऐसे थॉट्स आने लगे कि मुझे तो कोई प्यार ही नहीं करता, मैं तो बहुत ही ज़्यादा अगली हूँ, ठीक है, मैं तो सुंदर दिखता ही नहीं हूँ, मैं तो स्टूपिड हूँ, मैं तो लाइफ में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हूँगा। इस तरह की सारी चीज़ें उसके मन में आने लग जाती हैं। तो ये जो इस तरह की थिंकिंग होती है, नेगेटिव ऑटोमेटिक थॉट्स, यही कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस होते हैं। यही आपको लिखना है, लेकिन इतने में तो आंसर कंप्लीट नहीं होगा, और भी लिखना पड़ेगा। तो क्या क्या लिखोगे देखो। Cognitive distortions are ways of thinking which are general in nature but which distort the reality in a negative manner. Cognitive distortions ways of thinking होते हैं, किस तरह से आप सोच रहे हो इन नेचर इन जनरल, लेकिन कभी-कभी ये जो है डिस्टॉर्ट कर देते हैं रियलिटी को नेगेटिव मैनर में, जब आपके अंदर नेगेटिव थॉट्स आने लग जाते हैं। ये कहीं ना कहीं आपके कॉग्निटिव स्ट्रक्चर को डिसफंक्शनल कर देते हैं, जिसकी वजह से आपके कॉग्निशन में दिक्कतें आने लग जाती हैं। मतलब आप अच्छे से सोच नहीं पाते हो, समझ नहीं पाते हो, डिसीजंस नहीं ले पाते हो, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाते हो, परसीव नहीं कर पाते हो। ये सारे कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस आपके अंदर आना स्टार्ट हो जाएंगे। Repeated occurrence of these thoughts lead to development of feeling of anxiety and depression. बार बार जब ये थॉट किसी के अंदर आएंगे, कोई किसी भी तरह का नेगेटिव थॉट हो, आप एग्जाम्पल में कोई भी चीज लिख सकते हो, ठीक है। मान लो आप एक एग्जाम्पल में लिख दो कि फॉर एग्जाम्पल If a student fails in class 12th board examination, so the society pressurizes him and the family as well. Uh, and because of the pressure of the family and the society, the person makes some of the negative thoughts within himself that he can never succeed in his life and nobody appreciates him. He is the one who is the most, uh, मतलब सबसे बुरा इंसान वही है इस दुनिया का, ठीक है। इस, इस तरह के थॉट्स उसके मन में आना स्टार्ट हो जाते हैं। अब ये थॉट्स उसकी लाइफ में हमेशा आते रहेंगे तो वो कभी भी कोई भी स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं ले पाएगा और कोई भी काम करने से पहले उसके मन में नेगेटिव थॉट्स आएंगे। मान लो उसको लाइफ में कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है, कोई बहुत अच्छा जॉब ऑफर होता है उसके आगे, ठीक है, पढ़ाई वढ़ाई करने के बाद में कर लेता है वो बाद में पढ़ाई, और कोई बहुत अच्छा जॉब उसको बाद में ऑफर होता है तो वो ये सोच लेता है कि मैं तो इस जॉब में भी फेलियर हो जाऊंगा, कभी भी सक्सीड नहीं करूंगा, और इस तरह से वो क्या करता है, उस जॉब अपॉर्चुनिटी को लेता ही नहीं है। तो लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएगा, स्ट्रॉन्ग डिसीजंस नहीं ले पाएगा। लाइफ में कोई आगे कोई प्रॉब्लम आ गई तो सोचेगा कि मैं तो कभी भी कोई चीज़ कर ही नहीं सकता हूँ क्योंकि कभी लोगों ने मेरे ऊपर ट्रस्ट ही नहीं किया, तो शायद मैं ही एक तरह का फेलियर हूँ और लाइफ में कोई स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं ले पाएगा। ये जितना बेटा मैंने बोलने में मेहनत लगाई है ना, ये सब तुम लोग को आंसर में लिखना है, ठीक है। ये जो मैं बोल रही हूँ ना, मेरे मुख से शब्द निकल रही है, सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यही एग्जाम्पल जो है आप अपने यहाँ पर आंसर में इंक्लूड कर सकते हो। Now the therapist uses questioning which is gentle non threatening disputation of the client's belief and thoughts. देखो अब ये सारी फीलिंग्स की वजह से, क्योंकि ये नेगेटिव थॉट्स उसके अंदर आते हैं, तो उसको एंजाइटी होने लगेगी, डिप्रेशन होने लगेगा, स्ट्रेस भी होगा, ये सारी चीजें उसके अंदर होंगी। अब जब उसको थेरेपी प्रोवाइड की जाएगी, कौन सी थेरेपी देंगे? Cognitive therapy. कौन सी थेरेपी? Cognitive therapy. ये सब पढ़ाया है मैंने तुम लोगों को, है ना। कोई भी ऐसा नहीं बोलेगा ये चीज तो हमने पढ़ी नहीं, ये चीज तो हमको आती नहीं, तो क्यों नहीं पढ़ी, मैंने तो पढ़ाई है, ठीक है। तो आपको जो है इसको पढ़ लेना है, मैंने लेक्चर्स आपके लिए बना के रखे हैं, आप उसको अच्छे से पढ़ो। जिनने पढ़ लिया है वो सब फायदे में है, आप लोग भी पढ़ लो, ठीक है। सो देखो अब क्या होगा, यहाँ पे इसको कॉग्निटिव थेरेपी दी जाएगी। थेरेपी में क्या होगा, एक थेरेपिस्ट होगा, एक हमारा क्लाइंट होगा। क्लाइंट कौन है? यही पर्सन है जिसको एंजाइटी हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो जो थेरेपिस्ट है वो क्लाइंट से कुछ क्वेश्चंस पूछेगा, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस पूछेगा। क्लाइंट क्या देगा? आंसर, ऑब्वियस है, क्वेश्चन पूछेगा तो आंसर देगा। लेकिन क्लाइंट जो भी आंसर देगा थेरेपिस्ट उसको जज नहीं करेगा, थेरेपिस्ट उसको जज नहीं करेगा। इसका एक और एग्जांपल देती हूँ। मान लो क्लाइंट ने, थेरेपिस्ट ने क्वेश्चन पूछा कि क्या ऐसी चीज है जो तुम्हें बहुत ज्यादा परेशान करती है या जिसकी वजह से तुम जो है मतलब तुमको एंजाइटी डिप्रेशन जैसी चीजें हो रही हैं, ऐसे बात करते करते बात निकली, तो क्लाइंट ने बताया कि नोबडी लव्स मी, ठीक है, कोई भी मुझे पसंद नहीं करता, कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता है, तो इसकी वजह से जो है मैं लाइफ में आगे बढ़ने में मुझे बड़ी दिक्कत आती है।
तो थेरेपिस्ट का रिप्लाई क्या होगा? अगर हम बोलें कि यहाँ पर कोई थेरेपिस्ट नहीं है और क्लाइंट अपने घर में बोलता है, मान लो अपने पेरेंट्स से कि मुझे तो कोई भी प्यार नहीं करता, तो पेरेंट्स क्या बोलेंगे, तुम तो गलत सोच रहे हो, तुम्हारी तो सोच ही गलत है, हम सब तुमको इतना प्यार करते हैं, लेकिन फिर तुम्हारे मन में ऐसे थॉट्स क्यों आते हैं कि हम तुम्हें प्यार नहीं करते, तुमको ऐसा नहीं सोचना चाहिए। ठीक है, तो क्लाइंट बोलेगा ये लोग तो कोई मुझे समझते ही नहीं है, ये लोग तो बस अपनी बात मुझे बोल के चले जाते हैं। लेकिन थेरेपिस्ट यहाँ पे क्या करेगा, थेरेपिस्ट ये नहीं बोलेगा कि तुम ऐसा मत सोचो, तुम गलत सोच रहे हो, सब तुम्हें प्यार करते हैं। थेरेपिस्ट बोलेगा why everybody should love you. ठीक है, थेरेपिस्ट क्या बोलेगा, क्यों तुम्हें सब लोग प्यार करें, ऐसा कौन सा जो है, क्या चीज है जिस जो तुम्हें लगता है कि सबको तुम्हें प्यार करना चाहिए। क्लियर? तो क्या कर रहे हैं, डीप थिंकिंग करा के सोचने का तरीका ही बदल दे रहे हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल क्लाइंट ने बोला कि मैं कभी भी अपनी लाइफ में सक्सेसफुल नहीं हो पाऊंगा। थेरेपिस्ट ये नहीं बोलेगा क्यों नहीं हो पाओगे, ऐसी कौन सी चीज है जो तुम्हें लगती है कि तुम लाइफ में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। थेरेपिस्ट क्या बोलेगा, what do you mean by success in your life, success का मतलब क्या है तुम्हारी लाइफ में। तो मान लो जैसे क्लाइंट ने बोला कि सक्सेस का मतलब ये है कि जब लोग सब मेरे साथ में हो, मुझे अप्रिशिएट करें। तो उसने बोला अच्छा, तो तुम्हें लोग अप्रिशिएट करें ये तुम एक चीज़ चाहते हो, लोगों के अप्रिसिएशन से क्या होगा, क्या लोगों के अप्रिसिएशन से तुम अपनी लाइफ में हमेशा बहुत आगे बढ़ जाओगे? क्वेश्चन का तरीका चेंज कर दो, क्वेश्चन का तरीका चेंज होगा, सोचने का तरीका चेंज होगा, डीप थिंकिंग होगी, डीप थिंकिंग होने से नेगेटिव थॉट्स धीरे धीरे कम होना स्टार्ट होंगे। कैसे, देखो समझो यहाँ पे, ठीक है, समझ के ही आंसर लिखना है। हम्म So the therapist uses questioning, which is angle non-threatening disputation of a client's belief and thoughts. The therapist asks him, why should everyone love you and what does it mean to you by success? Success का मतलब क्या है, सब तुम्हें प्यार क्यों करें। The question make the client think in the direction opposite to that of the negative automatic thought. Sorry. He gains insight into the nature of his dysfunctional schemas and is able to alter his cognitive structure. Aim of the therapist is to achieve the cognition restructuring, which in turn reduces anxiety and depression. तो यहाँ पे इस तरह के क्वेश्चन करके जो क्लाइंट के सोचने का तरीका है वही चेंज कर दिया। हमने क्या बोला, क्लाइंट के अंदर नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, उन नेगेटिव थॉट्स की वजह से क्लाइंट जो है वो कहीं ना कहीं उसका कॉग्निशन का जो स्ट्रक्चर है वही चेंज हो गया है। तो हमको उस स्ट्रक्चर को वापस से वैसा ही करना है पहले जैसा, तो हम उसके क्वेश्चन करने के तरीके को ही बदल देंगे। यहाँ से कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग हो जाएगी। पहले जो कॉग्निटिव स्ट्रक्चर ऑल्टर हुआ था अब वो सही हो जाएगा, कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग हो जाएगी। और इस तरह से जो भी हमारा पेशेंट एंजाइटी, डिप्रेशन या जिस भी तरह का साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर फेस कर रहा है वो खत्म हो जाएगा। Is that clear? Tell me.
जल्दी जल्दी बताओ फटाफट। ये समझ में आया, आपको पता चल गया कि आपको किस तरह से जो है इस क्वेश्चन को आंसर करना है। इसमें किसी तरह का कोई डाउट आ रहा है आपको, कोई ऐसी चीज़ है जो आपको समझ में नहीं आई? कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन क्या होता है वो आपको समझ में आया कि नेगेटिव थॉट्स होते हैं। अब मुझे वही बताना था एग्जाम्पल के साथ में कि कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस कैसे होते हैं, कैसे उनको टैकल किया जाता है, यही तो पूछा ना मेरे क्वेश्चन है, how cognitive distortions take place. तो हमने बता दिया एग्जाम्पल के साथ में कि बहुत बार कुछ नेगेटिव थॉट्स हमारे अंदर आते हैं जो कहीं ना कहीं फैमिली, सोसाइटी, हमारे आसपास, हमारे एनवायरनमेंट से ही आ रहे होते हैं। और इस तरह के जो भी डिस्टॉर्शंस हैं हमको, मतलब इस तरह के जो भी नेगेटिव थॉट्स हैं ये कहीं ना कहीं हमारे कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस लेके आते हैं, यानी हमारे कॉग्निटिव स्ट्रक्चर को चेंज कर देते हैं। कैसे, तो हम एग्जाम्पल देते चले गए, ठीक है, और फिर हमने बता दिया कि कॉग्निटिव जो है थेरेपी के थ्रू हम इसको चेंज भी कर सकते हैं, हम कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग भी कर सकते हैं, जिससे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स भी ठीक हो जाएंगे, एंजाइटी डिप्रेशन भी रिड्यूस हो जाएगा। Is that clear? Fine. So 5 questions को अब तक हमने आंसर किया है। इन 5 क्वेश्चंस के आंसर में हमने बहुत सारी चीज़ों को देखा। हमने ये भी देखा है कि आंसर को स्टार्ट कैसे करना है, क्वेश्चन को कैसे समझना है, वर्ड लिमिट में लिखना है, हाईलाइट्स करना है, फ्लो चार्ट्स बनाना है, इंट्रोडक्शन देना है, कंक्लूजन भी देना है रिक्वायर्ड जहां भी हो। मोस्ट ऑफ द टाइम जो डिस्क्राइब, डिस्कस ये वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, जिसमें लिखा हो describe this phenomena, discuss this, ये जनरली शॉर्ट में होते हैं। इसमें आपको कुछ कुछ चीजें लिखनी होती हैं। जहां एक्सप्लेन लिखा है, जहां लिखा है डिस्क्राइब विथ डिस्क्राइब, जैसे फॉर एग्जांपल लिखा है describe behaviour theory and explain its techniques, तो बिहेवियर थेरेपी थोड़ा सा बताना है लेकिन उसकी टेक्निक्स एक्सप्लेन करना है। तो इस तरह के क्वेश्चंस जहां पर आते हैं ना, वो आपके लॉन्ग या ऐसे टाइप होते हैं। तो आपको क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है वो भी आपको पता होना चाहिए, तभी तो क्वेश्चन को आंसर कर पाओगे ना, ठीक है। तो ये सब कुछ समझ में आया। 5 क्वेश्चंस हमने आंसर करे, आई होप सो यहाँ तक आपको क्लियर है। अब आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8, 9, 10, 11, ये सबको भी आंसर करेंगे। क्लियर? तो इस तरह से लिख लोगे ये सारा कुछ या नहीं? इसको लिखने की प्रैक्टिस अभी से करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 पर आ जाते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर 6 स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, which therapy encourages the client to seek personal growth and actualize their potential? Write about the therapies which are based on this principle. Question ये कह रहा है कि वो कौन सी थेरेपी है जो क्लाइंट को पर्सनल ग्रोथ एंड उसके पोटेंशियल को एक्चुअलाइज करने में हेल्प करती है, ठीक है। पर्सनल ग्रोथ मतलब वो पर्सन की ग्रोथ हो, साथ ही साथ में वो अपने पोटेंशियल्स वगैरह को रियलाइज करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ सके। तो वो ऐसी कौन सी थेरेपी है जो क्लाइंट को इन चीजों में हेल्प आउट करती है। Write about the therapies which are based on this principle. जितनी भी सारी थेरेपीज इस प्रिंसिपल पर बेस्ड हैं, यानी एक्चुअलाइजिंग देयर पोटेंशियल इस वाले प्रिंसिपल पर बेस्ड हैं, उन थेरेपीज के बारे में आपको यहाँ पर थोड़ा थोड़ा बताना है। तो कौन सी थेरेपी है वो? None other than humanistic existential therapy.
क्लियर? अब ये ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी के बारे में हमने पढ़ा है चैप्टर के अंदर। देखो, ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी ये बोलती है कि किसी भी तरह की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का जो कॉज है वो क्या है। जब आपके मन में कुछ ऐसे क्वेश्चंस आने लग जाते हैं कि मैं ये लाइफ क्यों जी रहा हूं, मेरी लाइफ का क्या मीनिंग है, ठीक है, इस तरह के जब क्वेश्चंस उसके मन में आने लग जाते हैं तब जो है उसके सारे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स स्टार्ट होते हैं। और इसका जो ट्रीटमेंट है वो ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी के अंदर है, जिसमें ह्यूमन को फोकस किया जाता है, उसके एग्जिस्टेंस के बारे में कुछ चीजें उसको रियलाइज करवाई जाती हैं जिसके थ्रू उसकी पर्सनल ग्रोथ हो सके और साथ ही साथ में वो अपने पोटेंशियल्स को एक्चुअलाइज कर सके, जिसे मैस्लो ने सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कहा है। मैस्लो ने क्या कहा है इसे? Self actualization. Is that clear? ठीक है, यही आपको अपने आंसर में लिखना है, लेकिन सिर्फ इतना सा नहीं लिखना है, और भी बहुत कुछ लिखना है। ठीक है, तो मैंने आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दिया। ये जो क्वेश्चन है इसमें ऐसा चुनने कोई पार्ट्स वगैरह नहीं पूछे कि ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी का क्या होता है, ये होता है, वो होता है, ये कुछ नहीं पूछा। उनने इनडायरेक्ट क्वेश्चन दिया था कि कौन सी theory personal growth and actualize potential करने में हेल्प आउट करती है, तो हमने बता दिया ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल। तो उनने कहा इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करो, इसके बारे में और भी जितनी थ्योरीज है उनके बारे में बताओ। तो अब हम उसको एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पर। Is that clear? इसमें किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं है? चलो आप देखते हैं क्या क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं। तो सबसे पहले ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी लिखना, इसको हाईलाइट करना, ठीक है। Now this encourages the client to seek personal growth and actualize their potential. पहली लाइन हमारी यही होनी चाहिए। आप सीधा ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी एक्सप्लेन करने नहीं लगोगे। सबसे पहले जो क्वेश्चन की फर्स्ट लाइन है आपको इसका आंसर करना है। उन्होंने पूछा कौन सी थेरेपी एंकरेज करती क्लाइंट को, तो आप लिखोगे humanistic existential therapy encourages the client to seek personal growth and actualize their potential. Now this therapy claims that psychological distress arises from feelings of loneliness, alienation and an inability to find meaning and genuine fulfillment in life. अब ये थेरेपी ये कहती है कि साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस तब अराइज होता है जब आपको अपनी लाइफ में बहुत ही अकेलापन लगने लगता है, आपको ऐसा लगता है कि आप सबसे बहुत ज्यादा दूर हो गए हो, कोई भी आपके साथ में नहीं है, आपको अपनी लाइफ का मीनिंग समझ में नहीं आता कि आप ऐसी लाइफ क्यों जी रहे हो और आपको अपनी लाइफ में आगे क्या करना चाहिए। तब इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो हमको परेशान करने लग जाते हैं, किसी तरह का साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस हो जाता है and all these leads to psychological disorders. तो उसकी थेरेपी किसमें है? ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल में। Clear? Now, human beings are motivated by the desire for personal growth and self-actualization and an innate need to grow emotionally.
हम सब ह्यूमन बींग्स, हमारी टेंडेंसी ही यही होती है कि हम हमेशा जो है अपनी पर्सनल ग्रोथ चाहते हैं, हम हमेशा चाहते हैं ना कि हम आगे बढ़े। फॉर एग्जाम्पल, आज आप चाहते हो कि आपको कोई जॉब मिल जाए, वो जॉब मिलने के बाद आप उससे भी आगे जाने के बारे में सोचते हो। तो हम हमेशा अपनी पर्सनल ग्रोथ चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे अंदर जितना पोटेंशियल है हम उसको रियलाइज कर सकें और साथ ही साथ में इमोशनली भी ग्रो कर सकें। हमारी कुछ सोशल नीड्स होती हैं, हमारी कुछ पर्सनल नीड्स होती हैं, जैसे हम, हम इस सोसाइटी में रह रहे हैं, हमारी एक फैमिली होगी, हम ह्यूमन बींग्स जो हैं सभी अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस वगैरह फेस करते ही करते हैं। तो वो आपको यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन करना है कि किस तरह से जो है हम ह्यूमंस की टेंडेंसी होती है, हम हमेशा अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने जो भी डिजायर्स हैं उनको फुलफिल करना चाहते हैं। एग्जिस्टेंस पर जब हमारे मन में क्वेश्चंस आने लग जाते हैं कि हमको ये सारी चीज़ें हो रही हैं, लोनलीनेस, एलिनेशन और कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तब जो है ये ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी दी गई। ये जो थेरेपीज है ये एग्जिस्टेंशियल थेरेपी, मतलब these are based on this principles are existential therapy, client centred therapy and gestalt therapy. तीन थेरेपी हैं जो इस एक प्रिंसिपल पर बेस्ड हैं। क्लियर? कौन कौन सी? तो एग्जिस्टेंशियल थेरेपी, गेस्टाल्ट थेरेपी और साथ ही साथ में क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी। हमने इन तीनों को आपके चैप्टर के अंदर पढ़ा हुआ है, आपको उन्हें ही यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। बट अगेन आप बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखोगे क्योंकि आपको हर एक थ्योरी को यहाँ पर लिखना है। अगर बुक के अकॉर्डिंग जाए तो ऐसे तो आपके कम से कम सात आठ पेज भर जाएंगे, है ना। तो हमको वो चीज़ नहीं करनी है, हमको अननेसेसरी नहीं लिखना है। थोड़ा थोड़ा सबके बारे में, सबका एक जो है पूरा जान लो और उसकी एक समरी निकालो और फिर उसको लिख दो। मतलब जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर इनने क्या क्या पूछा, यहाँ पर इनने ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी भी पूछी है, इनने गेस्टाल्ट थेरेपी भी पूछी है, इन्होंने क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी भी पूछी है। अब सबको अगर एक्सप्लेन करने लग जाएंगे तो, तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो हमको क्या करना है, इन सबको पहले पढ़ के समझ लेना है, ठीक है, कि इस थेरेपी में क्या होता है, इस थेरेपी में क्या होता है, और फिर इन सब की सब की एक छोटी छोटी सी समरी निकालो, ठीक है, कि मतलब हमने इतना पढ़ा तो उसका एक कंक्लूजन क्या निकला, तो वो थोड़ा थोड़ा जो है यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है। बहुत अच्छा होगा अगर आप अपने आंसर में एग्जाम्पल्स इंक्लूड करते हैं तो। ये हमेशा ही मैं आप लोगों को कहूंगी, Psychology में तो आप जितने ज़्यादा एग्जाम्पल्स के थ्रू एक्सप्लेन करोगे ना, जितने ज़्यादा एग्जाम्पल्स अपने आंसर में लिखोगे, उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आप अपने आंसर को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे और साथ ही साथ में अगर आपको लगता है कि आप कहीं कोई फ्लो चार्ट, डायग्राम कुछ बना सकते हो तो आप वो सारी चीज़ें भी करो, क्योंकि ये चीज़ें ना Psychology में सच में मार्क्स गेन करने में बहुत हेल्प करती हैं, ठीक है। तो ये एक चीज़ ध्यान में रखना। तो हम सबसे पहले थोड़ा सा जो है ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल बता देते हैं कि ये जो थेरेपीज होती हैं ये लोनलीनेस, एलिनेशन, इन सारी फीलिंग्स के लिए होती हैं, पर्सनल ग्रोथ, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात करती हैं। और इनके अंदर जो है हम साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस वगैरह, जब हमारे अंदर सोशल, फैमिली, ये सारी नीड्स आने लग जाती हैं तो कहीं ना कहीं हम जो है बहुत बार डिस्ट्रेस में भी आ जाते हैं। अब इसमें आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है किसको, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को, किसको, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन जो मैस्लो ने दिया था, जिसमें वो ये कहते हैं कि हमारे अंदर बहुत सारी नीड्स होती हैं। पहले हमारी पर्सनल नीड्स होती हैं, फिर जो है हमारी सोशल नीड्स होती हैं, फिर जो है उसके बाद में हम हमेशा अपनी लाइफ में और आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो डिज़ायर कभी ख़त्म नहीं होता। बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी लाइफ में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की पोजीशन तक पहुंच पाते हैं, क्योंकि जनरली हम सब जो है अपनी लाइफ में सोशल नीड्स को ही कभी फुलफिल करने में, मतलब वही कभी हमारी ख़त्म हो नहीं पाती हैं। और लाइफ में हम लोग बहुत कम ऐसा होता है कि हम जो है किसी एक स्टेज पर आके ऐसा सोच लें कि हाँ अब तो हमको सब कुछ मिल गया है एंड अब हमें किसी और नई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो उसको अचीव करने के लिए हम हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। अब अगर कोई ऐसे सर्कमस्टेंसेस बन जाएं जहां पर हमारी ये जो नीड्स हैं ये सेटिस्फाई नहीं हो रही हैं, या हमारे जो भी डिजायर्स हैं हम उसे फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, तब जो है साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस होते हैं। ये आपको लिखना है, ये जितना मैंने बोला है ना यहाँ पे, ये सब अभी आपको लिखना है। क्लियर? ये सब अपना आप थोड़ा सा इसको अपने वर्ड्स में डिस्क्राइब करोगे यहाँ पे। नेक्स्ट जो है आपकी वो है एग्जिस्टेंशियल थेरेपी। ये किसने दी थी? विक्टर फ्रैंकल ने। विक्टर फ्रैंकल जो है एक साइकाइट्रिस्ट भी थे, न्यूरोलॉजिस्ट भी थे। इन्होंने जो है लोगोथेरेपी अपना नाम दिया था, मतलब ये जो इन्होंने थेरेपी दी थी इसके लिए, तो उन्होंने उसको नाम दिया था लोगोथेरेपी, जिसका मतलब है लो, देखो लोगो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है सोल, और therapy is a something treatment, तो इसका मतलब क्या हो गया, ट्रीटमेंट फॉर दी सोल। तो इस एक प्रोसेस के अंदर जो है जो भी लाइफ थ्रेटनिंग सर्कमस्टांसेस होते हैं उनमें हम कहीं ना कहीं मीनिंग फाइंड आउट कर लेते हैं कि आपकी लाइफ में कोई बुरा टाइम भी आया है तो वो एक्चुअल में क्यों आया, उसके पीछे क्या कारण है। तो हम हर एक चीज़ में जो है मीनिंग ढूंढना स्टार्ट कर देते हैं, और इसके थ्रू एक पर्सन जो है मतलब वो अपने spiritual truth of one's existence जानना चाहता है कि उसको भगवान ने इस धरती पर भेजा तो क्यों भेजा, और वो स्पिरिचुअली जो है मतलब सारी चीज़ों से अपने आप को कनेक्ट करके और फिर अपनी लाइफ का मीनिंग समझ लेता है। तो आपको ये भी जो मैंने एक्सप्लेन किया था, आपको याद होगा ना, मैंने ये सब पढ़ाया है आपको, तो आपको उसी में से कुछ चीज़ें लेके अपने वर्ड्स में लिखना है। मैं आपको मैं नहीं बता सकती ना कि आपको कैसे उसको अपने वर्ड्स में लिखना है, सबका अपना अपना तरीका होगा समझने का, जानने का। मैं बस आपको ये कहूँगी पढ़ो उसको, पढ़ के आपको जो जो चीज़ें समझ में आती हैं, जो जो मेन मेन चीज़ें आपको लगती हैं, आप उसको लिखने की प्रैक्टिस करो, ठीक है। और आप एक टाइम पे देखोगे कि हाँ आपने एक बहुत अच्छा आंसर जो है अपना फ्रेम कर लिया है। अगेन प्रैक्टिस, ठीक है। देन है आपकी client centred therapy. Client centred therapy जो है ये क्या है, कार्ल रॉगर्स ने दी थी, ठीक है। और ये जो थेरेपी है इसमें scientific determination with the individualised practice of client centred psychotherapy. इसमें रॉगर क्या करते हैं, वो concept of self with freedom and choice as the core of one's being बोलते हैं। बोलते हैं कि लाइफ में जो है आ, मतलब हमारा एक अपना कंसेप्ट होता है अपने आप को लेके, हम अपनी लाइफ में फ्रीडम चाहते हैं, अपनी चॉइस चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमको जो है मतलब लाइफ में हम जो भी सारी चीज़ें चाह रहे हैं हम उसको फुलफिल कर पाएँ। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो है एक वार्म रिलेशनशिप बनती है क्लाइंट और थेरेपिस्ट के बीच में। तो जो थेरेपिस्ट है वो क्लाइंट को कभी भी जज नहीं करेगा, एक अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड जो है टर्म उन्होंने यहाँ पर दिया था, और उसी अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड को मेंटेन करके रखेगा, मतलब कि कोई भी चीज़ हो वो अपने क्लाइंट के ऊपर ही पूरा फोकस रहेगा, उसको जज नहीं करेगा और साथ ही साथ में उसके जो भी सारे प्रॉब्लम्स हैं उनको चेंज करने की कोशिश करेगा। तो ये आपको क्लाइंट सेंटर थेरेपी में लिखना है, इसमें भूलना मत अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Unconditional positive regard indicates positive warmth of therapist is not dependent on what the client reveals और does in the therapy sessions. मतलब ऐसा हो सकता है कि क्लाइंट जो है वो अपने थेरेपिस्ट के ऊपर चिल्ला दे, उसे शायद मारने के लिए भी खड़ा हो जाए, थोड़ा उसकी तरफ जो है चार्ज करने लग जाए, किसी भी तरह की चीज़ हो सकती है। लेकिन यहाँ पर जो थेरेपिस्ट है उसको अपने क्लाइंट के साथ में एक बहुत ही वार्म रिलेशनशिप बना के रखनी ही पड़ेगी किसी भी सर्कमस्टांसेस में, तभी तो जो क्लाइंट है वो थोड़ा सा सिक्योर फील करने लग जाएगा, थोड़ा सा समझेगा चीज़ों को, और फिर उसके बाद में उसके साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस को चेंज किया, किया जा सकता है। क्लियर? लास्ट आप इसमें गेस्टाल्ट थेरेपी लिखोगे। गेस्टाल्ट जो है एक जर्मन वर्ड है जिसका मतलब होता है होल। तो हम अक्सर अपनी लाइफ में जो है होलनेस चाहते हैं, कंप्लीटनेस चाहते हैं, और उसके लिए जो है हम अक्सर अपने मतलब जो भी सारी चीज़ें हम लाइफ में जा रहे हैं उसको फुलफिल करते रहते हैं। यहाँ पर थेरेपिस्ट जो है वो इंडिविजुअल को सेल्फ अवेयर करता है, उसको सेल्फ एक्सेप्टेंस सिखाता है और जो भी सारे इमोशंस उसके कहीं ना कहीं ब्लॉकआउट हैं उनको रिमूव करता है, जो भी कन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं उनको रिमूव करता है, और इस तरह से जो है उसको एक मतलब कंप्लीटनेस उसके अंदर फील करवाता है। तो बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमारे अंदर सारा पोटेंशियल होता है बट हम रियलाइज ही नहीं करते, कहीं ना कहीं हम दूसरी चीज़ों की बातों में आ जाते हैं और अपने आप को बहुत ही कम समझने लग जाते हैं। तो इन थेरेपीज के थ्रू कहीं ना कहीं जो पेशेंट, थेरेपिस्ट है वो अपने पेशेंट को वो एक होलनेस, वो एक वार्मथ प्रोवाइड करता है और इस तरह से उसके जो भी साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस है वो रिजॉल्व हो जाते हैं। मैंने आपको बहुत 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 ब्रीफ में बताया है, ठीक है। मैंने जस्ट आपको पॉइंट्स बता दिए हैं कि आपको लिखना क्या क्या है। तो आप स्टार्ट करोगे, इंट्रोडक्शन दोगे ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी का, फिर आप उसमें जो है विक्टर फ्रैंकल की थेरेपी बताओगे, लोगोथेरेपी, फिर आप उसमें गेस्टाल्ट थेरेपी बताओगे, फिर आप उसमें क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी बताओगे। ये सब आपको अपने आंसर में इंक्लूड करना है। अगेन I am saying, आप अपने आंसर में एग्जाम्पल्स को इंक्लूड करो जिसने जो थेरेपी दी थी। जैसे फॉर एग्जाम्पल गेस्टाल्ट ने जो है थेरेपी दी, तो मतलब गेस्टाल्ट थेरेपी है, तो ये थेरेपी दी आपको फ्रेडरिक पर्ल्स ने और उनकी वाइफ लॉरा पर्ल्स ने, तो उनके नाम को आपको हाईलाइट करना है। यही चीजें हैं जो आपको बहुत मतलब जो है मार्क्स गेन करने में हेल्प करती हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया ये सारा कुछ कैसे करोगे, फाइन। तो इस तरीके से आपको ये सारे पॉइंट्स अपने आंसर के अंदर इंक्लूड करने हैं, ये सारे प्रिंसिपल्स आपको इसके अंदर बताने हैं और यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा complete. Clear? Fine. I hope so इसमें भी किसी तरह का कोई डाउट नहीं है। अब और आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 7। So what are the factors that contribute to healing in psychotherapy? Enumerate some of the alternative therapies. अब इस क्वेश्चन के अंदर दो पार्ट्स हैं। ये क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कौन कौन से वो फैक्टर्स हैं जो हीलिंग में हेल्प करते हैं, मतलब साइकोथेरेपी में जब हीलिंग हो रही होती है, जब हम अपने पेशेंट को रिलीफ प्रोवाइड कर रहे होते हैं, तो वो कौन से फैक्टर्स हैं जो हेल्प करते हैं। और इसके अलावा कौन-कौन सी थेरेपीज हैं, यानी ऑल्टरनेटिव थेरेपीज जिन्हें यूज किया जा सकता है, तो थोड़ा सा उनको भी आपको एन्यूमरेट करना है, थोड़ा सा उनके भी फीचर्स आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करने हैं। क्लियर? तो सबसे पहले हम क्या बताएंगे, सबसे पहले हम फैक्टर्स बताएंगे, ठीक है, और उसके बाद हम क्या बताएंगे, ऑल्टरनेटिव थेरेपीज। ये लिख लेना साइड में, ठीक है, ऑल्टरनेटिव थेरेपीज। और इसके साथ में मैं क्या चीज बताऊं आपको, मतलब दो चार पॉइंट्स और बता दूं कि जैसे ऑल्टरनेटिव थेरेपीज हैं, तो ऑल्टरनेटिव थेरेपीज हैं क्या क्या, तो जैसे एक तो आपका हो गया योगा, एक हो गया आपका मेडिटेशन, है ना, ये दो ही एक्सप्लेन कर देना, बुक में भी आपके मेनली जो है इन्हीं दो को एक्सप्लेन किया हुआ है। फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं तो रफ पेज में कहीं पर साइड में लिख के रख लेना कि ये सारे फैक्टर्स हैं, क्योंकि पता है क्या होता है कभी कभी जब हम एग्जाम हॉल में जाते हैं, एक तो पहले थोड़ी सी एंजाइटी होती है हमको, फिर जब पेपर हमारे सामने आ जाता है, अब पेपर में तरह तरह के क्वेश्चन होंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं तो आप बिल्कुल खुश हो जाओगे, अरे ये तो मैंने पढ़ा हुआ था, ये तो मुझे सारा कुछ आता है। कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें आपको लगेगा हाँ पढ़ा तो था बट एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, फिर आप वहीं याद करने की कोशिश करते हो, फिर आप अच्छा हाँ ये भी तो पॉइंट था, ये भी तो पॉइंट था, ये भी तो पॉइंट था, आप ऐसे सोच लेते हो और आप आगे बढ़ जाते हो। कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिनका आंसर आपको नहीं आता, तो वो आपको थोड़ा सा टेंशन दे देते कि अरे यार ये वाला तो मुझे आता ही नहीं है, इसको मैं कैसे आंसर करूंगा। फिर आप पूरा पेपर पढ़ने के बाद में अब आप सोचते हो चलो मैं आंसर लिखना स्टार्ट करता हूँ। अब जो आते हैं वो तो आप अच्छे से लिख लोगे, जो थोड़े बहुत आते हैं जब आप उन आंसर्स पर आओगे ना तो आप कहीं ना कहीं पॉइंट्स भूल रहे होगे, ठीक है। जो, अ, जब आपने क्वेश्चन पेपर रीड करते टाइम कुछ पॉइंट्स रिकॉल कर भी लिए थे ना, अब आपको लिखते टाइम वो भी याद नहीं आएंगे, क्योंकि हम इतनी सारी चीजें साथ में कर रहे होते हैं ना कि कहीं ना कहीं हम कुछ कुछ भूल जाते हैं। तो जैसे ही आपने पेपर देखा, आपने क्वेश्चन पेपर देखा, आपको कुछ कुछ पॉइंट्स याद आ रहे हैं, वहीं पर पेंसिल लो, बिल्कुल छोटा छोटा सा लिख लो, रफ पेज पर लिख लो, लेकिन बिल्कुल छोटा छोटा सा वहां पर जो है आप लिख लो कि हाँ ये वाला पॉइंट भी मुझे याद आया, ये वाला पॉइंट भी मुझे याद आया। अब मैं ना आपको एक ट्रिक बता रही हूँ, वैसे तो मतलब ये चीज़ हम सब करते हैं, लेकिन अभी मैं बोल रही हूँ आप लोग बोलोगे मैम आप ये चीज़ सिखा रहे हो। देखो हमको टीचर्स क्या बोलते हैं, क्वेश्चन पेपर पर एक वर्ड भी नहीं लिखना है, बोलते हैं या नहीं बोलते हैं, तो हम लोग नहीं लिखते हैं। अब हम सोचते हैं कि यार कहाँ पर लिखें, मैम ने तो मना कर दिया कि क्वेश्चन पेपर पे तो कुछ भी नहीं लिख सकते हैं और आंसर शीट अभी मिली नहीं, अभी तो सिर्फ पेपर को ही रीड कर रहे हैं, क्या पता क्या कैसे करें। देखो टीचर्स क्यों मना करते हैं, ताकि कोई चीटिंग ना करे, क्योंकि बहुत बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं क्वेश्चन पेपर पे लिख के आजू बाजू वालों को दिखा देते हैं तो वो चीटिंग हो जाती है।
बट और ऐसा नहीं भी करना चाहिए, ठीक है। लेकिन देखो मैं भी ये चीज़ करती थी, इसलिए मैं तुम लोगों को भी बता रही हूँ। पेंसिल लो और उससे बिल्कुल छोटा छोटा, इतना छोटा कि सिर्फ आपको समझ में आए और टीचर को वो चीज़ दिखे नहीं, और ना साइड में उसको कहीं पर भी लिख लो बिल्कुल छोटा सा कि टीचर की नज़र में भी ना आए और आपको लेकिन दिख जाए कि आपने क्या एक चीज़ लिखी हुई है, ठीक है। तो ऐसे में उनका भी इतना ध्यान नहीं जाता क्योंकि वो भी सारी जगह देख रहे होते हैं। तो मुझे तो टीचर कितने भी मना करते थे ना मत लिखो, मैं तो लिखती थी। इवन मैं बहुत सारे पेपर्स में लिख देती थी मैं तो, क्योंकि मैं भूल जाती थी ना थोड़ी देर बाद कि मुझे क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, फिर मुझे कुछ याद आया कुछ नहीं आया, तो मैं बिल्कुल छोटा छोटा लिख देती थी। कभी एक आध बार टोका भी था तो फिर मैंने रब कर दिया था, लेकिन वरना मैं तो लिख देती थी, ठीक है। तो आप लोग भी लिख लेना, हाँ, बट अपनी रिस्क पर लिखना है, ऐसा मत कि सलोनी मैम ने बोला था तो हमने लिख दिया है, बाद में वहाँ टीचर पकड़ ले, ऐसा नहीं, थोड़ा होशियारी से करना, ठीक है। चीटिंग मत करना, चीटिंग करने को मैं बिल्कुल साफ मना कर रही हूँ, चीटिंग मत करना। और इतना तो खैर मुझे आप लोग पर ट्रस्ट है कि आप लोग नहीं करोगे, बट अपना साइड में थोड़े से पॉइंट्स लिख लेना तो वो ना याद रहता है, ठीक है। और मैं जब भी आपको NCERT Solutions कराती हूँ ना तो मेरा यही मोटिव रहता है कि मैं आपको बोर्ड एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर करवाऊँ, ठीक है, ताकि क्वेश्चन आंसर्स की हैबिट हमें अभी से ही होनी चाहिए। ऐसा नहीं ना कि जब पेपर आएगा तब देखेंगे कर लेंगे, not like that. Starting से ही हैबिट में उन चीज़ों को रखो तो वो आगे तक हेल्प करती हैं, ठीक है। तो मतलब साइड में सारे पॉइंट्स लिख लेना, फिर जब आंसर लिखोगे तो सब याद रहेगा, कुछ भी भूलोगे नहीं। क्लियर? चलो अब इस आंसर पर आ जाते हैं और सबसे पहले बात करते हैं factors that contributing to healing in psychology. वो कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो साइकोथेरेपी में हीलिंग करने में हेल्प करते हैं। देखो हीलिंग जो है वो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, हीलिंग एकदम से नहीं होती। हीलिंग मतलब क्या? हीलिंग मतलब जो हम थेरेपी प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे क्लाइंट को, तो उस थेरेपी के थ्रू उसको जो भी डिस्ट्रेस या जो भी प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम अब ठीक होने लग जाए, है ना। हमारा पेशेंट अब पहले जैसा हो जाए, नॉर्मल हो जाए, ठीक हो जाए। क्लियर? तो उस हीलिंग में कौन-कौन सी चीजें हैं जो हेल्प करती हैं? सो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे मेजर फैक्टर है कि आप कौन सी टेक्निक अडॉप्ट कर रहे हो, ठीक है। ये मैंने आपको बताया ना, तीन चार फैक्टर्स थे इसके अंदर, सॉरी। तो जो भी टेक्निक आप अडॉप्ट कर रहे हो प्लस उस टेक्निक को इम्प्लीमेंट करना। मैंने इसका आपको एक एग्जाम्पल भी दिया था कि जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल किसी पर्सन को पे-, अ, कोई हमारा पेशेंट है, उसको कैंसर है, ठीक है। तो अब आपको ये तो पता है कि कैंसर है तो ये, ये, ये सारी थेरेपीज जो हैं लगने वाली, कीमोथेरेपी होगी या फिर जो है ये, ये मेडिसिन हमको इसको देनी है। आपको पता तो सब कुछ है, टेक्निक आपको पता है, लेकिन आप उसको सेम इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हो, आप उसको टाइफाइड की दवाई दे रहे हो। पता है आपको कि ये वाली देनी है, लेकिन आप दे रहे हो ये वाली, तो क्या उससे ट्रीटमेंट मिलेगा? नहीं। लेकिन अगर आप बेस्ट थेरेपी सोचो और आप उसी थेरेपी को उसके ऊपर इंप्लीमेंट करो बिल्कुल सही तरीके से, तो हीलिंग बहुत जल्दी होगी। क्लियर? तो पहली चीज है कि आप टेक्निक कौन सी अडॉप्ट कर रहे हो और आप उसको अच्छे से इंप्लीमेंट करते हो या नहीं।
अगर behavioural system and CBT school को अडॉप्ट किया जाता है एक एंशिएंट क्लाइंट के लिए, तो रिलैक्सेशन प्रोसीजर और कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग जो है वो हीलिंग करने में हेल्प करते हैं। इसका एक एग्जाम्पल भी दिया है कि मान लो किसी को बिहेवियर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, उसको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होती है, मान लो उसको कोई फोबिया है, तो उसके लिए रिलैक्सेशन प्रोसीजर और कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग ये दोनों बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। मतलब आप उसको जो है रिलैक्स करो, आप उसको डीप थिंकिंग वगैरह करवाओ, तो इसके थ्रू कहीं ना कहीं उसकी जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो एक बेस्ट टेक्निक और साथ ही साथ में उसका अच्छे से प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा हेल्प करता है हीलिंग करने में। तो एक फैक्टर आपका ये हो गया, हमने इसमें एग्जाम्पल भी दे दिया बिहेवियरल सिस्टम का। क्लियर? सेकंड पर आ जाते हैं थेराप्यूटिक अलायंस। जो हमारा थेरेपिस्ट है और जो हमारा पेशेंट है, इनके बीच में जो रिलेशनशिप बनेगा वो हीलिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। क्योंकि देखो, जस्ट टेक एन एग्जांपल, जो क्लाइंट है, मान लो मैं क्लाइंट हूँ और मेरा कोई थेरेपिस्ट है, ठीक है, मान लो ये टी पर्सन मेरा थेरेपिस्ट है, ठीक है। अब मुझे जब भी कुछ ऐसा अजीब लगे, मान लो मुझे एंग्जाइटी है, ठीक है, मुझे एंग्जाइटी हो रही है, मुझे बहुत अजीब सा डर लग रहा है और मैंने सोचा यार मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैंने कहा चलो थेरेपिस्ट को फोन लगाती हूँ, वो मुझे प्रॉब्लम का सोल्यूशन जरूर बताएगा। अब मैंने थेरेपिस्ट को फोन लगाया, मेरा थेरेपिस्ट फोन ही नहीं उठा रहा, मुझे और एंग्जाइटी होने लग जाएगी, है ना। तो यहाँ पर थेरेपिस्ट हमेशा अवेलेबल रहे अपने क्लाइंट के साथ में, हमेशा उसकी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करे एटलीस्ट जब तक वो ठीक नहीं हो जाता है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर दोनों के बीच में रिलेशनशिप बहुत अच्छी है कि जब भी मुझे कोई प्रॉब्लम हो रही है मैं हमेशा अपने थेरेपिस्ट को बता रही हूँ, मेरा थेरेपिस्ट उसमें मुझे बिना जज किए मेरी हेल्प कर रहा है, तो ये एक हेल्दी रिलेशनशिप है। क्लियर? तो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये एक जो है एम्पैथी प्रोवाइड करता है अपने क्लाइंट को, मतलब कि एक तो होता है सिंपैथी और एक होता है एम्पैथी। ये दो टर्म्स हम लोग बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं। सिंपैथी is something कि मान लो आपके साथ में कुछ, आपको मान लो कोई बीमारी, आपको नहीं, ठीक है, आपके एग्जांपल दी, कोई पर्सन है, मान लो उसको कोई बीमारी हो गई थी और वो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में है, तो मैंने उसको बोला कि हाँ मुझे तुम्हारे लिए भी बुरा लगता है, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम परेशान मत हो। That is sympathy कि आपने जाके उसको थोड़ा अच्छा बोल दिया। एम्पैथी is something कि आप उसके साथ में हो और आप उसको बोलो कि तुम्हारी इस पूरी प्रॉब्लम में मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, तुम मुझे बताओ तुम्हें किस तरह की हेल्प की जरूरत है, मैं कभी भी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। That is a kind of empathy कि आप उस पर्सन के साथ में रहो और आप उसका दुख, उसका जो प्रॉब्लम है उसको खुद भी अपनी प्रॉब्लम की तरह समझो। जैसे मान लो उसकी तबीयत खराब है तो मैं उसके पास जाऊं और मैं बोलूं कि मैं भी तुम्हारी इस चीज़ को फील कर पा रही हूँ, तुम्हें ऐसा ऐसा होता होगा, ये मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ, मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगी, ठीक है। मतलब that is a kind of empathy. एक होता है सिंपैथी कि हाँ जाके आपने जो है बोल दिया हाँ मुझे तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है, और एक होता है ऐसा कि मैं तुम्हारी इस प्रॉब्लम में तुम्हारे साथ में हूँ, मैं तुम्हारी हमेशा हेल्प करूंगा। So that is a kind of empathetic relationship जो कि थेरेपिस्ट को अपने क्लाइंट के साथ में बनाना चाहिए। क्लियर? ठीक है, दो चीजें बताई, I hope so वो भी क्लियर हो गया होगा। तो एक मैंने आपको थेराप्यूटिक अलायंस का पॉइंट बताया, एक मैंने आपको टेक्निक्स एंड इंप्लीमेंटेशन का पॉइंट बताया।
थर्ड जो पॉइंट है वो ये है कि जब थेरेपी स्टार्ट होगी तो पेशेंट और क्लाइंट जो है वो इनिशियल सेशंस में उसको इंटरव्यू किया जाएगा ताकि हम उसकी प्रॉब्लम को समझ पाएँ, तो उसका इमोशनल प्रॉब्लम अनबर्डन हो पाए, जिस प्रोसेस को कैथार्सिस कहा जाता है, है ना। तो इसमें भी हीलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। इसका मतलब क्या है, अनबर्डनिंग ऑफ इमोशनल प्रॉब्लम्स और कैथार्सिस। कैथार्सिस ये कहता है कि जब भी मान लो मेरा कोई पेशेंट है, वो मेरे पास में आता है और वो मुझे बताता है कि मुझे ये ये सारी प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं उसकी अगर हेल्प कर पा रही हूँ कि वो अपना जो भी इमोशनिंग इमोशनल बर्डन उसको फील हो रहा है, जो भी प्रॉब्लम है, जो भी भारीपन उसको लग रहा है, वो मेरे साथ में शेयर कर सके। और जब वो अपनी सारी बातें मुझे बता दे बिना कुछ सोचे हुए, मैं उसको इतना हेल्प करूँ, तो कहीं ना कहीं वो जो भी हैवी फील कर रहा था अपने अंदर, अब वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा, जिसे कैथार्सिस कहा जाता है। तो अगर कैथार्सिस हो जाता है तो भी हीलिंग बहुत जल्दी होगी। इसका एक और एग्जाम्पल है, जैसे मान लो आपका कोई फ्रेंड है जिसको बहुत टाइम से वो बहुत स्ट्रेस में है या बहुत ज़्यादा परेशान चल रहा है, रीज़न कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो अब अगर आपका कोई फ्रेंड है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें फेस कर रहा है और कहीं ना कहीं उसको कोई भी किसी के भी साथ में वो अपनी चीज़ें शेयर नहीं कर पा रहा है, और मान लो किसी दिन आप उसके पास में जाते हो, आप उससे मिलते हो, बैठते हो और वो पर्सन इतना ज़्यादा परेशान है, लेकिन बातों बातों में जो है आपके साथ में कंफर्टेबल फील करके वो अपनी सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ में शेयर कर देता है, आप भी उसको जज नहीं करते हो, इवन एम्पैथेटिक रखते हो उसके साथ में रिलेशनशिप, तो कहीं ना कहीं वो पर्सन जो है अब जितना पहले हैवी फील कर रहा था उतना नहीं करेगा। ये हमारे साथ भी होता है, है ना। जब हम अपने जो भी सारी चीज़ें फील कर रहे होते हैं, जब हम उसको बोल देते हैं तो कहीं ना कहीं हमको थोड़ा सा जो है लाइट फील होने लग जाता है। So that is a process of catharsis जिसमें इमोशनल अनबर्डनिंग होगी। Is that clear? Fine, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, कुछ नॉन स्पेसिफिक फैक्टर्स भी होते हैं। जैसे देखो कौन कौन से होते हैं नॉन स्पेसिफिक फैक्टर्स। तो क्या होता है कि कुछ तो ऐसी चीजें हैं जो इन जनरल होंगी, जो सभी पेशेंट्स के साथ में हमको देखने को मिलेंगी, तो वहां से भी हीलिंग हो सकती है। जैसे कि इसमें आप ऐसे समझो कि डिफरेंट डिफरेंट क्लाइंट्स होंगे, डिफरेंट डिफरेंट थेरेपीज होगी, लेकिन अगर हर एक क्लाइंट ये चाहता है कि मुझे तो ठीक होना ही होना है, तो कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन उसके अंदर हमको देखने को मिलती है कि वो भाई अपनी लाइफ में ठीक होना चाहता है, वो इंप्रूवमेंट चाहता है। तो ये पेशेंट के वेरिएबल्स होते हैं जो हीलिंग करने में और ज़्यादा हेल्प करते हैं। मान लो कोई ऐसा पेशेंट है जो बोल दे कि नहीं मेरे को तो ठीक ही नहीं होना, तो कहीं ना कहीं उसमें हमको हीलिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर कोई ऐसा पेशेंट है जो खुद से बोलता है कि नहीं मुझे जल्दी ठीक होना है, मुझे ठीक कर दो, तो उसके अंदर आपको हीलिंग बहुत जल्दी देखने को मिलेगी। इसे पेशेंट वेरिएबल बोलते हैं। और थेरेपिस्ट का वेरिएबल ये होता है कि मान लो जो है उसने जो भी इमोशनल कन्फ्लिक्ट्स वगैरह हैं वो नहीं चल रहे हैं और मेंटल हेल्थ अच्छी है जो हमारा क्लाइंट है उसकी, तो ये चीज़ें थेरेपिस्ट को हेल्प करती हैं कि वो जल्दी से जो है हीलिंग करवा दे। मतलब अगर देखो कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, मान लो कोई पर्सन है उसको कैंसर है, वो डॉक्टर के पास में जाता है और डॉक्टर देखते हैं कि यार ये तो थर्ड या फाइनल स्टेज पर आ चुका है, तो कहीं ना कहीं डॉक्टर का भी जो एक होता है ना, आ, क्या बोलेंगे, डॉक्टर का भी मन थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि अरे यार मैं पता नहीं ठीक कर पाऊंगा या नहीं, मतलब मैं अपनी कोशिश तो पूरी करूंगा पर ये ठीक होगा या नहीं। मान लो और कोई पेशेंट ऐसा आता है जिसको कैंसर अभी होने ही वाला था, इवन हुआ भी नहीं है, हो सकता है, तो उसने वहीं पर ही उसको ट्रीटमेंट कर दिया। क्लियर? तो ये कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो नॉन स्पेसिफिक फैक्टर्स हैं जो हीलिंग करने में और ज्यादा हेल्प करते हैं। तो चार फैक्टर्स हैं जो हीलिंग करने में हेल्प करते हैं। कौन कौन से, देखो पॉइंट्स लिखवा देती हूँ, आपको लगे तो आप अपने आंसर्स में भी लिख सकते हो। Best techniques and their implementation. ठीक है, ये समझ में आ रहा है कि आप कितनी बेस्ट टेक्निक यूज करते हो और उसको इम्प्लीमेंट करना। टेक्निक सभी बेस्ट होती हैं लेकिन अपने पेशेंट के अकॉर्डिंग आप उसके लिए टेक्निक यूज करो। ठीक है, दूसरा, दूसरा क्या है बताओ? Therapeutic alliance, yes very good. तो थेराप्यूटिक अलायंस हो गया, फाइन। थर्ड इसके बाद में हमारा कौन सा हो जाएगा, तो नॉन स्पेसिफिक फैक्टर्स। ठीक है, नॉन स्पेसिफिक फैक्टर्स, इसी के अंदर आप लिख सकते हो, एक लिख सकते हो पेशेंट वेरिएबल, कि पेशेंट के अंदर मोटिवेशन है, वो खुद से ठीक होना चाहता है। एक आप लिख सकते हो थेरेपिस्ट वेरिएबल। थेरेपिस्ट वेरिएबल क्या हो गया कि जो थेरेपिस्ट है उसके पास में कुछ ऐसे पेशेंट्स आए हैं जो, अ, जिनकी मेंटल हेल्थ वगैरह अच्छी है। ठीक है, और फोर्थ मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ कैथार्सिस। ठीक है, और इमोशनल अनबर्डनिंग। ये पॉइंट्स आपको दे रही हूँ, आपको लिखना है तो आप लोग लिख सकते हो अपने आंसर में। ठीक है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो लिखना ही चाहिए बट मैं जबरदस्ती नहीं कर रही हूँ। <laughs> फाइन, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप अपने आंसर में लिख सकते हो। मान लो ये क्वेश्चन आ जाए तो आप अपने पॉइंट्स का एक फ्लो चार्ट भी बना सकते हो। इज दैट क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है इसमें? ठीक है, अभी क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ है आंसर, ठीक है, अभी कुछ और बचा है, क्या? ऑल्टरनेटिव थेरेपीज। ठीक है, तो अभी जो है ऑल्टरनेटिव थेरेपीज भी बची हैं, मतलब वो सारी थेरेपीज जो आप साइकोडायनेमिक बिहेवियर या ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल के अलावा भी यूज कर सकते हो साइकोथेरेपी के लिए या साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए। ठीक है, तो कौन-कौन सी होती हैं आपकी, अ, ऑल्टरनेटिव थेरेपीज? तो इसमें आ जाएगा आपका yoga, meditation, meditation, acupuncture, herbal medicine and so on. इसमें मेनली उन्होंने योगा एंड मेडिटेशन को ही एक्सप्लेन किया है, ज़्यादा एक्यूपंक्चर या हर्बल मेडिसिन के ऊपर आप वो नहीं गए हैं। ठीक है, तो योगा एंड मेडिटेशन में आप बता दोगे कि पास्ट 25 इयर्स में हम देख रहे हैं कि योगा और मेडिटेशन को बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिल गई है, और साथ ही साथ में ये साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस को मतलब ट्रीट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं। योगा एक एंशिएंट इंडियन टेक्निक है जिसका जो डिटेल है वो अष्टांग योगा ऑफ पतंजलि योगा सूत्र में दिया गया है। तो योगा कॉमनली इसके अंदर आसन होते हैं, बॉडी पॉस्चर्स होते हैं, ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस होती हैं। इसको मेनली हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, है ना, योगा को। एक जो ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस पर फोकस करता है और एक जो होता है आपका वो बॉडी पॉस्चरिंग को लेके होता है। अगर आप डेली एक स्किल्ड टीचर या प्रॉपर ट्रेनिंग लेते हो, ठीक है, और 30 मिनट्स भी अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हो योगा, तो आपको बहुत सारे साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस को ट्रीट करने में हेल्प मिल जाती है। जैसे मेंटल फोकस हो गया, स्ट्रेस टॉलरेंस हो गया, इंसोम्निया हो गया, मतलब आपको नींद नहीं आती है रात में, क्योंकि योगा कहीं ना कहीं आपके पूरे एक टाइम को ना क्या कर देता है, इंप्रूव कर देता है, आपकी लाइफ की क्वालिटी को इंप्रूव कर देता है। वहीं जो मेडिटेशन होता है, मेडिटेशन का काम होता है कि आपको आपको जो है मतलब प्रैक्टिस करना है, अटेंशन अपना कैसे आप फोकस कर सकते हो चीज़ों के ऊपर, कैसे आप जो है मतलब ब्रीथिंग आप कर रहे हो तो आपको अपने ब्रीथिंग के, के ऊपर फोकस करना है, वो मेडिटेशन वगैरह में होता है। आप इसमें कोई ऑब्जेक्ट, कोई थॉट, कोई मंत्र के ऊपर जो है फोकस कर सकते हो। आ, इसमें जो विपासना मेडिटेशन होता है, जिसको माइंड माइंडफुलनेस बेस्ड मेडिटेशन भी कहा जाता है, इसमें कोई ऑब्जेक्ट या थॉट नहीं होता है, it's just कि आप अपने ब्रीथिंग को ही आप जो है कर रहे होते हो, या इसमें जो है आप किसी बॉडी सेंसेशंस को फील कर रहे होते हो कि आपकी बॉडी में क्या सारी चीज़ें हो रही हैं, या मेडिटेशन करते टाइम कौन-कौन से थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं, है ना। तो वो कहीं ना कहीं अनकॉन्शियस चीज़ों को भी कॉन्शियस में लेकर आ जाता है। डिप्रेशन वगैरह अगर आपको बहुत ज़्यादा होता है या डिप्रेशन किसी को भी है तो उसके लिए विपासना या माइंडफुलनेस बेस्ड मेडिटेशन बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। इसमें हमने योगा के अंदर पढ़ा हुआ है, आपको याद होगा, तो हमने जो है योगा के भी कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स पढ़े हुए हैं कि योगा में ये वाला जो योगा होता है वो इसके लिए होता है, तो वो भी आप थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो। मैं आपको ये कहूँगी अगर आप इसमें फ्लो चार्ट वगैरह बना सकते हो ना तो आप बिल्कुल बनाओ। देखो कैसे बना सकते हो आप, आप ऐसे लिखो, आपने ऑल्टरनेटिव थेरेपीज लिखा, ठीक है, आप लिखो ऑल्टरनेटिव थेरेपीज। इसके लिए थोड़ा सा गूगल भी कर सकते हो, ठीक है, मतलब अगर आपको लगता है, अगर आपको और ज़्यादा जानना है तो इसके लिए कोई ज़बरदस्ती नहीं है। मैं बस आपसे इतना कह रही हूँ कि अगर आप और अच्छा करना चाहते हो ना अपनी फील्ड में तो आप लोग कर सकते हो, ठीक है, वो आपकी अपनी चॉइस है। अगर कोई नहीं कर रहा है तो उसमें वो कोई बैड स्टूडेंट नहीं है, वो भी एक अच्छा स्टूडेंट है। आपको जितना मिला है आप उतने से भी पढ़ सकते हो। आपको लगता है आपको और गूगल वगैरह करना है तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको बता रही हूँ जस्ट कि आप और इसमें क्या कर सकते हो अपने आंसर में। Try to make more and more effective your answer, है ना। तो देखो इसमें एक तो उन्होंने एक्यूपंक्चर बताया, ठीक है, एक्यूपंक्चर लिख दिया हमने। एक उन्होंने बताया हर्बल मेडिसिन्स, तो यहाँ पर मैंने हर्बल मेडिसिन्स लिख दिया। मेरे पास में स्पेस कम है, मैं इसीलिए यहाँ पर ऐसे लिख रही हूँ। आप लोग के पास में अच्छा खासा स्पेस है, आप लोग अच्छे से लिखो, ठीक है। फिर इसमें जो है एक उन्होंने हमको बताया योगा के बारे में और एक उन्होंने हमको बताया मेडिटेशन के बारे में।
ठीक है, तो योगा में उन्होंने बताया कि योगा में बेसिकली देखो क्या सारी चीजें होती हैं, कुछ बॉडीली पोजीशंस होती हैं, है ना, और ये बॉडीली पोजीशंस अगर हम डेली प्रैक्टिस करते हैं, डेली फॉर थर्टी मिनट्स भी, तो ये हमको बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेसेस वगैरह में हेल्प करती हैं। इसके अंदर क्या होगा, कुछ ब्रीदिंग पैटर्न्स, या ऐसे लिख लेना फोकसिंग ऑन ब्रीदिंग पैटर्न्स। मैं इसको अच्छे से ड्रॉ कर दूं क्या? यहाँ पर देखो छोटा छोटा होगा, समझ में नहीं आएगा, ठीक है। मैं बिल्कुल फटाफट आपको बता देती हूँ, मैं योगा मेडिटेशन से ही स्टार्ट करूंगी। यहाँ तक तो लिख लिया ना आप लोगों ने, इसके आगे का मैं आपको और बता देती हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो जस्ट सपोज आपका यहाँ पे आपने योगा लिखा था और यहाँ पर आपने मेडिटेशन लिखा था, ठीक है। एक्यूपंक्चर और हर्बल मेडिसिन उन्होंने ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया, आपको लगता है तो आप कर सकते हो, ठीक है। उसको भी आप, उसी को बोल रही थी मैं कि अगर आपको लगता है थोड़ा सा गूगल करके उसको ढूंढ लेना, लगे तो लिखना, नहीं लगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपके नॉलेज के लिए, ठीक है। अब योगा में जैसे आपने लिखा कि इसमें बॉडीली पोजीशंस होती हैं, तो हमने लिख दिया फोकसिंग ऑन बॉडीली पोजीशन। इसमें कुछ सुकर्ण योगा करके था ना, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है इसलिए मैं नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। इसमें कुछ था एक योगा करके, मेरे को नाम का आप लोग को पता ही है, मेरे नाम के साथ में कितनी दिक्कतें हैं, है ना, मेरे को नाम याद नहीं रहते हैं। तो इसमें एक जो था ऐसे ही नाम था, मुझे याद नहीं आ रहा है बट, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। उसके एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पर लिखना है। इसमें आप लिख सकते हो थर्टी मिनट्स प्रैक्टिस, ठीक है। फिर आप इसमें लिख सकते हो कि जैसे इंसोमनिया है, स्ट्रेस टॉलरेंस, ये सारे चीजों के लिए जो है यहाँ पर आप योगा यूज कर सकते हो। मेडिटेशन में आपको लिखना है कि यहाँ पे focusing on breathing patterns, focusing on breathing patterns. अब इसमें भी दो थे, एक विपसना था इसमें जो माइंडफुलनेस की बात करता था, और एक और था इसमें, है ना, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। फिर आप इसमें थोड़े से एग्जाम्पल वगैरह इंक्लूड कर दो, तो आप अपना फ्लो चार्ट ना आप खुद से बना सकते, आप पढ़ते जाओगे आपका फ्लो चार्ट बनता जाएगा। अब आप मुझे बताओ, क्या फ्लो चार्ट बनाने की कहीं पे कोई क्लास सिखाई जाती है, कोई कहीं पे प्रैक्टिस होती है, या गूगल पे कहीं पे सिखा रहे हैं वो आपको? कुछ भी नहीं होता ना, वो एक आपका अपना तरीका है। फ्लो चार्ट is something कि आपके आंसर में जो भी सारे पॉइंट्स है आप जस्ट उसको एक चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन कर दे रहे हो, जिससे ये दिखता है कि आपको सारी चीजें आती हैं। क्लियर? तो बस आपको इतना सा ही एक चीज है जो अपने इस क्वेश्चन के आंसर में लिखना है। फ्लो चार्ट्स वगैरह जो है आप बनाते जाओ और फ्लो चार्ट्स के थ्रू ज्यादा से ज्यादा अपने आंसर को एक्सप्लेन करने की कोशिश करो, ठीक है। टाइम वेस्ट मत करना। मान लो कभी ऐसा हो जाए कि टाइम नहीं है लेकिन फिर भी फ्लो चार्ट बनाए जा रहे हैं, तो ऐसा मत करना। आप प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस में ये चीज़ आपकी हैबिट में आ जाएगा। फाइन, हाँ आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाते हैं। What are the techniques used in the rehabilitation of the mentally ill?
जो मेंटली इल होते हैं उनके रिहेबिलिटेशन के लिए कौन-कौन सी टेक्निक्स यूज की जाती हैं। तो देखो जो ट्रीटमेंट है, अ, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का, उसमें दो कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है कि सिम्टम्स रिड्यूस होंगे और एक होता है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है उसको इम्प्रूव किया जाएगा। मतलब जब भी साइकोथेरेपी दी जाती है, ऐसे आप लिख सकते हो, मतलब अपने लिए, अपने लिए भी जानने के लिए आप ये लिख सकते हो कि जब भी साइकोथेरेपी होगी तो उसमें दो चीजें होती हैं। एक तो reduction in symptoms. Reduction in symptoms का क्या मतलब है कि जो भी सारे हमको सिम्टम्स आपके अंदर देखने को मिल रहे थे, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको एंजाइटी होती थी तो कहीं ना कहीं आपका बीपी बढ़ जाता था, आपको बहुत ज़्यादा जो है स्वेटी आप हो जाते थे, तो वो सारे सिम्टम्स रिड्यूस होने लग जाएंगे, धीरे धीरे करके कम होने लग जाएंगे। साथ ही साथ में आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है उसको इम्प्रूव किया जाएगा। ठीक है, ये मैं इम्प्रूव को एरो के मार्क से दिखा रही हूँ, उसको इम्प्रूव किया जाएगा। इम्प्रूव इन द सेंस कि अब आप वापस से अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकते हो, इवन अब जो है आप और ज़्यादा मेंटली स्ट्रांग हो। तो अपने जानने के लिए ब्रैकेट में मेंटली स्ट्रांग लिख लेना, ये सिर्फ आपको अपने जानने के लिए मैं बता रही हूँ, ठीक है, आंसर में नहीं लिखना इसको। तो जो है मेंटली स्ट्रांग आप रहोगे। अब रिहेबिलिटेशन उन पेशेंट्स के लिए होती है जो सेल्फ सफिशिएंट उनको बनाने में हेल्प आउट करती है, और एम ये होता है कि हमको कैसे तो भी करके जो हमारा पेशेंट है उसको वापस से एक सोशल पर्सन बनाना है। और रिहेबिलिटेशन में पेशेंट्स को occupational therapy, social skill training, vocational therapy ये सब दिया जाता है। ऑक्यूपेशनल थेरेपी में उसको जो है वर्क वगैरह सिखाया जाता है, वर्क डिसिप्लिन सिखाया जाता है, जिसमें जैसे सिलाई करना, कढ़ाई करना, कैसे जो है आ, मतलब कुछ एग्जांपल्स आपके बुक में दिए हुए थे, candle making, paper bag making, weaving, ये सारी चीज़ें आपको सिखाना है ताकि वो एक वर्क डिसिप्लिन को सीख पाए, है ना, कि वर्क कैसे होता है। अदरवाइज मान लो किसी को एंग्जाइटी थी, आपने उसके एंग्जाइटी का तो ट्रीटमेंट कर दिया, आप जब वो वापस अपनी वर्क लाइफ में गया तो उसको वापस एंग्जाइटी होने लगी, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका रिहेबिलिटेशन उतना प्रॉपरली नहीं हुआ था। दूसरा, इसमें आप उसको सोशल स्किल्स सिखाओगे। सोशल स्किल्स में आप उसको ये सारी चीज़ें सिखाओगे कि आपको कैसे सोसाइटी में रहना होता है, कैसे आपको लोगों के साथ में इंटरेक्ट करना होता है, कैसे आप दूसरों से मिल के रहते हो, कैसे आप उनके साथ में बात करते हो, अपनी सारी चीज़ें शेयर करते हो, ये सब आप सोशल स्किल्स ट्रेनिंग में सिखाते हो। वोकेशनल में या कॉग्निटिव रीट्रेनिंग में जो है कैसे अटेंशन पे करना है, <clears throat> सॉरी, मेमोरी को कैसे अपनी इंप्रूव करना है, और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस, ये सारी चीज़ें। जब ये सब कुछ हो जाता है तो वोकेशनल ट्रेनिंग होती है। वोकेशनल ट्रेनिंग में प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट लेना और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो है वो सिखाई जाती है। तो रिहेबिलिटेशन में मेनली ये चीज़ें होती हैं जो आपको अपने आंसर में लिखना है, इनको हाईलाइट भी करना है, ठीक है।
ऐसे। क्लियर? तो मतलब हमने हमारे पेशेंट के सिम्टम्स तो रिड्यूस हो जाते हैं, लेकिन बहुत बार क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं आ पाती है, वो लोग वापस बैक टू नॉर्मल नहीं हो पाते हैं। तो ऐसे में हमको जो है उनको रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करना पड़ता है, और इस रिहेबिलिटेशन के अंदर हम उनको मेंटली इमोशनली स्ट्रांग बनाते हैं और ये सारी चीज़ें उन्हें सिखाई जाती हैं। क्या? जैसे occupational therapy, social skills, cognitive retraining and vocational training. ठीक है, तो एग्जाम्पल्स के थ्रू आप इसको भी एक्सप्लेन कर सकते हो। Now you have next question, that is question number 9। How would a social learning theorist account for a phobic fear of lizards or cockroaches? How would a psychoanalyst account for the same phobia? So question number 9 कह रहा है कि कैसे कोई सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट जो है वो एक फोबिक फियर, चाहे लिजार्ड्स को या चाहे कॉकरोचेस को लेकर हो, कैसे उसको जो है अकाउंट करता है और किस तरह से साइको एनालिस्ट, साइको एनालिस्ट जो होता है वो इस सेम फोबिया को अकाउंट करता है। मतलब एक तो होता है सोशल लर्निंग, ठीक है, तो सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट वगैरह जो होते हैं वो फोबियाज को कैसे बताते हैं और जो साइको एनालिस्ट होते हैं वो सेम फोबिया को कैसे बताते हैं। तो बहुत बार हमको फोबियाज हो जाते हैं ना, कुछ लोगों को कॉकरोच से डर लगता है, किसी को फ्रॉग्स से लगता है, किसी को लिजार्ड से लगता है, तो डिफरेंट डिफरेंट स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट से जो है आपको फोबिया हो सकता है, है ना। तो साइको एनालिस्ट क्या बोलते हैं, ये साइकोथेरेपी क्या बोलती है कि बहुत बार लोगों को फोबिया हो जाता है। फोबिया डिफरेंट डिफरेंट तरीके का होता है। एक होता है स्पेसिफिक फोबिया जो आपको स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट, पर्सन या किसी भी स्पेसिफिक थिंग से हो सकता है, क्लियर, तो उसे स्पेसिफिक फोबिया कहते हैं। अब जैसे फोबिया है लिजार्ड या कॉकरोच को लेके, तो ये स्पेसिफिक फोबिया है, ठीक है। अब इसको करेक्ट किया जाएगा, उसके लिए जो है बहुत सारी थेरेपीज होती हैं। अब आंसर भी क्या लिखना है, लेकिन देखो तो systematic is a technique introduced by Wolpe, systematic desensitization technique कहेंगे इसको, ठीक है, सिर्फ सिस्टमैटिक नहीं, इसको लिखेंगे सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन ये एक टेक्निक है, इसे वॉल्प ने दिया था। इसमें क्या होता है, जितने भी फोबियाज या इरेशनल फियर्स होते हैं उनको ट्रीट किया जाता है। Together with the client, the therapist prepare a hierarchy of anxiety provoking stimuli with the least anxiety provoking stimuli at the bottom of the hierarchy. मतलब इसमें आपको पूरा सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन एक्सप्लेन करना है, जिसके अंदर क्या होता है, देखो जो थेरेपिस्ट होता है ना वो एक हायरार्की बनाता है, वो एक एंजाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली लेता है, एंजाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली, और एक लेता है वो लीस्ट एंजाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली, एक है लीस्ट एंजाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली, एक कोई ऐसी चीज जो आपको बहुत ज्यादा एंग्शियस बना देती है, कोई ऐसा स्टिमुलस, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपने कॉकरोच देख लिया तो आपको बहुत ज्यादा डर लगने लग गया, तो वो एंजाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली है। और एक कोई ऐसी चीज जिससे आपको उतनी ज्यादा एंजाइटी ना होती हो, ठीक है, तो दोनों चीज को लिया जाएगा। और इसमें कुछ रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स वगैरह होंगे कि जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो एक तरफ ऐसी कोई चीज़ है जिसमें आपको आ, मान लो कॉकरोच ही है जिसमें आपको कॉकरोच से बहुत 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 ज़्यादा डर लगता है ना, आपको बहुत ज़्यादा फोबिया है कॉकरोचेस का, तो वो एक ऐसा स्टिमुलस है जो आपको बहुत ज़्यादा एंशियस कर देता है। और वहीं दूसरी तरफ कोई ऐसी चीज़ है जिससे आपको उतना ज़्यादा डर नहीं लगता, आप तब भी थोड़े से रिलैक्स रह लेते हो। तो कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी? ऑब्वियसली मतलब कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा अच्छी होगी जो आपको रिलैक्स करती है। तो कहीं ना कहीं जो रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स वगैरह होते हैं वो क्या करते हैं, जो एंग्जाइटी प्रोवोकिंग स्टिमुली है उसको कहीं ना कहीं आ, क्या करते हैं, सबमर्ज कर देते हैं, ठीक है। तो वो सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन हमने जो पूरा पढ़ा था वही आपको लिखना है कि the client is interview to elicit fear provoking situations, the therapist relaxes the client and asks the client to think about the least anxiety provoking situation. The client is asked to stop thinking of the fearful situation if the slightest tension is felt. मतलब क्लाइंट को इंटरव्यू करेंगे, पूछेंगे कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे उसको बहुत ज़्यादा डर लगता है। थेरेपिस्ट को थोड़ा थोड़ा जो है मतलब क्लाइंट को रिलैक्स करने की कोशिश करेगा और क्लाइंट को बोलेगा कि धीरे धीरे करके आप उन चीज़ों के बारे में सोचने स्टार्ट करो जो जिनसे आपको डर लगता है, जिनसे आपको थोड़ा सा फोबिक फील होता है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल कॉकरोच है तो थोड़ा थोड़ा आप उसके बारे में सोचना स्टार्ट करो। कोई भी ऐसा सिचुएशन आपके आसपास में है जहां पर आपके पास में कॉकरोच है, मतलब इसको एक एग्जाम्पल, सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल की तरह इसको समझना कि आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि मान लो जैसे कोई मेरे पास में कोई क्लाइंट है, उसको डर लगता है कॉकरोचेस से, तो मैं उसको थोड़ा थोड़ा जो है उसको थिंकिंग करने के लिए बोलूंगी कि कैसे डर लगता है, कॉकरोच आएगा तो क्या होगा, किस तरह की चीज़ें आपको फील होने लग जाती हैं, वो थोड़ा थोड़ा जो है उसके बारे में सोचने लगेगा। और जैसे ही जैसे ही वो थोड़ा थोड़ा भी उसके बारे में थिंकिंग करता है तो इसके थ्रू कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग भी होती है। तो धीरे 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 जैसे जैसे थिंकिंग करना स्टार्ट करता है तो कहीं ना कहीं वो अपने उस डर को दूर भगा रहा होता है। मान लो लेकिन थिंकिंग करते करते अगर थोड़ा सा भी टेंशन हमको अपने क्लाइंट के फेस पर फील फील होता है कि ये जो है अभी बहुत ज़्यादा टेंशन लेने लगा है, तो हम उसको वहीं रोक देंगे, बोलेंगे नहीं अब आप उसके बारे में मत सोचो। तो जैसे मान लो वो सोचने में ऐसे सोचने लग जाए कि कॉकरोचेज आएंगे और सीधे उसके ऊपर अटैक कर देंगे, उसके फेस के ऊपर आ जाएंगे, उसके हाथों में चलने लगेंगे, बहुत सारे कॉकरोचेस आसपास में आ जाएंगे। तो थिंकिंग कैन बी एनीथिंग, है ना। लाइक जिन लोगों को पानी वानी से फोबिया होता है, जैसे जैसे हाइट से फोबिया लोगों को सबसे ज्यादा होता है, जैसे मुझे भी हाइट से फोबिया है। आप लोगों में से भी एक बार मैंने क्वेश्चन पूछा था तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोला था कि हाँ हमें भी हाइट से फोबिया है। अब जब भी मैं हाइट पर जाती हूँ तो मुझे क्या लगता है, क्या ऐसी चीज़ है जिससे मुझे डर लगता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई चीज़ है जो मुझे नीचे पुल कर रही है, वो कहीं ना कहीं है ग्रेविटी, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कोई चीज़ है जो मुझे बिल्कुल पुल कर रही है, जो मुझे खींच लेगी नीचे की तरफ, तो मैं वहां पर जाना अवॉइड करूंगी, ठीक है। तो जहां पर हाइट वाली ऐसी मतलब कोई भी चीज़ होगी मैं वहां पर नहीं जाऊंगी, वहां पर जाना जो है मैं अवॉइड करूंगी। और इसी के साथ में जो है वहां पर मुझे बहुत अजीब सी फीलिंग होने लग जाएगी, मेरे कहीं ना कहीं मैं शिवर करने लग जाऊंगी, ठीक है। तो अब जैसे मान लो मैं मेरे थेरेपिस्ट के पास में गई और थेरेपिस्ट को मैंने बताया तो वो बोलेगा आप थिंकिंग करना स्टार्ट करो। तो मान लो मैंने थिंकिंग करना स्टार्ट करा, मुझे ऐसा लग रहा है कि नहीं मुझे कोई चीज़ पुल कर रही है और अब जो है मैं गिर जाऊंगी, और थोड़ा बहुत भी टेंशन मेरे फेस पर आने लगा, स्वेटिंग वगैरह अगर मैं होने लगी, तो मेरा थेरेपिस्ट मुझे वही बोल देगा कि नहीं अब आप उसके बारे में मत सोचो, अभी आप रुक जाओ।
क्लियर? तो इस तरह का एग्जाम्पल आप एक आध अपना भी यूज कर सकते हो, है ना। अब देखो यहाँ पर फिर कुछ सेशंस के बाद में क्लाइंट जो है वो कभी धीरे धीरे करके सीवियर फियर प्रोवोकिंग सिचुएशंस को इमेजिन करना स्टार्ट कर देगा और रिलैक्स्ड रहते हुए। सीवियर कैसे कि मान लो कॉकरोचेस आ रहे हैं, उसके फेस पर अटैक कर रहे हैं या उसके हाथों में जा रहे हैं, उसकी पूरी बॉडी पे कॉकरोचेस आ गए हैं, तो कुछ ऐसी चीज़ें जिससे आपको बहुत ज़्यादा डर लग सकता है, आप बहुत ज़्यादा एंशियस हो सकते हो, तो आपको उन सिचुएशंस को भी सोचने में हेल्प करेगा कौन, थेरेपिस्ट। इवन आपको रिलैक्स्ड रखते हुए, तो कहीं ना कहीं वो रिलैक्सेशन प्रोसीजर, सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपके उस फियर को दूर करने में आपकी हेल्प करेंगे। तो वो पूरा सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन जो मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया था वही आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। कैसे लिखोगे आंसर वो मैं आपको बता देती हूँ। देखो एक जो उन्होंने बोला कि how would a social learning theorist account for a phobic fear of lizard और cockroaches and how would a psychoanalyst account for the same phobia. मतलब एक तरफ है सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट जहां पर आप सोसाइटी में चीजों को सीखते हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि एक तरफ ऐसे मानो कि ये आपकी फैमिली है, ठीक है, जस्ट टेक एन एग्जाम्पल, और ये मेरा क्लाइंट है, ठीक है, और ये थेरेपिस्ट है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये जो है ये मेरा क्लाइंट है। अब मेरे क्लाइंट को कॉकरोचेस से फियर है, फोबिया है, ठीक है, तो फैमिली एक तरह की सोशल एंटिटी है, सोसाइटी का पार्ट है। फैमिली जो है वो सोसाइटी का पार्ट होती है ना, हमारे फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, ये सब हमारी सोसाइटी का पार्ट होते हैं। तो इनसे अगर आप बोलोगे आपको कॉकरोचेस से डर लगता है तो क्या बोलेंगे, अरे कॉकरोच से कोई डरने की बात है क्या, ठीक है उसको तो भगा दो, वो तो भाग जाएगा, उसके ऊपर स्प्रे कर दो तो मर जाएगा, कॉकरोचेस से कोई डरने की जरूरत नहीं है। तो कहीं ना कहीं सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट जो होते हैं वो फोबियाज को बहुत ही लाइटली लेते हैं, ठीक है, और वो उसको ऐसे समझते हैं कि ये कोई डिस्ट्रेस नहीं है, ये कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर नहीं है, फोबियाज आर समथिंग कि हाँ ठीक है थोड़ा बहुत डर लगता है लेकिन आप उसको भगा दो, उससे कोई ऐसा थोड़ी ना कि वो आपको खा जाएगा। बोला जाता है ना जनरली घर में यही चीजें होती हैं। लेकिन वहीं अगर आप किसी एक साइको एनालिस्ट के पास में जाओगे, थेरेपिस्ट जो है वो कौन है, वो साइको एनालिस्ट है, ठीक है, ये ध्यान से समझना, यही लिखना है आपको अपने आंसर में। मैंने अभी आपको आंसर कैसे स्टार्ट करना है वो नहीं बताया, अभी मैंने आपको सिर्फ पॉइंट्स बताए हैं, ठीक है। लेकिन वहीं जो साइको एनालिस्ट है यानी थेरेपिस्ट है, अगर थेरेपिस्ट के पास में क्लाइंट जाएगा और बोले मुझे तो कॉकरोचेस से बहुत ज्यादा डर लगता है, मुझे बहुत फोबिया है, मेरे को बहुत अजीब लगता है, इस तरह से, तो थेरेपिस्ट कहीं ना कहीं उसको समझेगा, है ना, एक थेराप्यूटिक रिलेशनशिप इनके बीच में बनेगी। क्या बनेगी, थेराप्यूटिक रिलेशनशिप। क्लियर? अब वो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप में जो थेरेपिस्ट है वो अपने क्लाइंट को अपने ऊपर ट्रस्ट दिलवाएगा, जो क्लाइंट है वो थेरेपिस्ट के ऊपर ट्रस्ट करेगा और धीरे धीरे करके जो है वो अपने फियर को उसके सामने बोलेगा कि मुझे किन चीज़ों से डर लगता है, थेरेपिस्ट उसको समझने की कोशिश करेगा। तो इस तरह से दोनों चीज़ों में डिफरेंस है। अब साइको एनालिस्ट इस तरह के फोबियाज के लिए क्या करेगा, तो वो एक टेक्निक यूज करेगा जिसे बोला जाता है सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन। सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन के अंदर क्या सारी चीजें होंगी वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। इसमें आप एग्जांपल ले सकते हो कि सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन के अंदर वो पेशेंट को बोलेगा कि आप कॉकरोचेस या लिजार्ड्स के बारे में थिंकिंग करो कि किस तरह से आपको लगता है कि उनसे आपको डर लग रहा है, थोड़ा थोड़ा जो है वो थिंकिंग करना स्टार्ट करेगा और ऐसे करते करते रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स के साथ में रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स के साथ में हम हमारे क्लाइंट का फोबिया दूर करने में उसकी हेल्प कर पाएंगे। तो इस तरह से जो एक सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट होता है और साइको एनालिस्ट होता है उसमें डिफरेंस होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं सोसाइटी में, जैसे हमने स्टार्टिंग में भी पढ़ा हुआ है, आपको याद होगा तो साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में कि मेंटल डिसऑर्डर्स को बिल्कुल समझा ही नहीं जाता था कुछ भी। ऐसा माना जाता था कि किसी को मेंटल डिसऑर्डर है तो मतलब उसके ऊपर कोई भूत प्रेत का साया आ गया है, ठीक है। बट इन रियलिटी धीरे धीरे करके हमको ये चीज़ें समझ में आई कि नहीं, जो है साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी होती हैं और ये जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं ये बहुत ही ज़्यादा सीवियर भी हो सकती हैं, तो इनके लिए ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। क्लियर? तो ये दो चीज़ें हैं जो आपको स्टार्ट कैसे करना है, कैसे आप एक्सप्लेन करोगे। तो पहले आप बताओगे कि कहीं ना कहीं जो सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट होता है वो फोबियाज वगैरह को उतना सीरियसली अकाउंट नहीं करता है, या वो उसे जस्ट ऐसे मानता है कि these are the things जो नॉर्मली पीपल्स के अंदर होती है, ये एक ह्यूमन टेंडेंसी होती है, ठीक है। लेकिन जो साइको एनालिस्ट होता है वो फोबियाज को समझता है। तो थोड़ा सा आपको उसमें फोबिया के बारे में भी बताना है कि फोबिया एक तरह का इरेशनल फियर होता है। क्लियर? तो इसको एक्सप्लेन कर पाओगे, इसमें किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं आएगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ आपको यहाँ पर लिखना है। पहले थोड़ा सा सोशल लर्निंग थ्योरिस्ट, अब अगेन मैंने आपको बता दिया आपको क्या लिखना है, लेकिन लिखोगे आप अपने ही वर्ड्स में, फाइन। तो सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन आपको इसमें लिखना है, रिलैक्सेशन प्रोसीजर आपको इसके अंदर थोड़ा सा बताना है। Next question, that is question number 10। So should electroconvulsive therapy, that is ECT, be used in the treatment of mental disorders? क्या इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी या ईसीटी को मेंटल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने में यूज किया जा सकता है? बताओ, पढ़ाया है ना ये मैंने। हाँ, तो आंसर क्या है? यस। तो आप स्टार्ट कैसे करोगे कि yes, electroconvulsive therapy can be used in the treatment of mental disorders, यानी मेंटल डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट में ईसीटी थेरेपी को यूज किया जा सकता है या ईसीटी को यूज किया जा सकता है। ये एक तरह की बायोमेडिकल थेरेपी है, ठीक है, ये एक तरह की बायोमेडिकल थेरेपी है। अब मैं यहाँ पर एक चीज बता दूं, ये क्वेश्चन आने के चांसेस कम हैं। क्यों? क्योंकि बायोमेडिकल थेरेपी का क्वेश्चन उन्होंने वैसे भी <clears throat> आपके सिलेबस में से ड्रॉप कर ही दिया है, ठीक है। तो बायोमेडिकल थेरेपी पे अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा तो ईसीटी पे क्वेश्चन कैसे आएगा, लेकिन हमको पता होना चाहिए, ठीक है। हम उसको पढ़ के रखेंगे ताकि अगर क्वेश्चन आए तो एटलीस्ट हम ऐसे तो ना हो कि हाँ ब्लैंक, हमको तो कुछ पता ही नहीं है। इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी जो होती है ना, वो बायोमेडिकल थेरेपी का पार्ट है। बायोमेडिकल थेरेपी के अंदर क्या किया जाता है, साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस का ट्रीटमेंट जो है वो मेडिसिन्स के थ्रू किया जाता है। किसके थ्रू किया जाता है? मेडिसिन्स के थ्रू किया जाता है। मतलब कि जो पेशेंट है उसको मेडिसिन वगैरह प्रोवाइड करके भी ट्रीट किया जाता है, ये मैंने पढ़ाया है आपको, ठीक है। तो मेडिसिन देके उसका ट्रीटमेंट कर देते, जैसे स्ट्रेस वगैरह है, इंसोम्निया है, तो मेडिसिन दे देंगे तो उसके थ्रू वो कहीं ना कहीं उसको ये सारे प्रॉब्लम्स दूर होने लग जाएंगे। कभी-कभी जैसे मान लो कि ट्रीटमेंट में हमको किसी तरह का कोई भी असर नहीं दिख रहा है, या जो हमारा क्लाइंट है, जो हमारा पेशेंट है, उसके हमको साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस में चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं, तो इसमें बहुत बार ईसीटी यूज किया जाता है। ईसीटी जो है उसमें पेशेंट को इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए जाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिक शॉक का मतलब ऐसा नहीं कि उसको करंट लगा दिया, ऐसा ना हो बेचारे की डेथ हो जाए, ठीक है। माइल्ड इलेक्ट्रिक शॉक, बहुत ही माइल्ड, बहुत कम से कम ना के बराबर उसको इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है। ये शॉक सीधा उसके ब्रेन पर जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक शॉक देंगे तो कहीं मतलब इलेक्ट्रॉड्स के थ्रू दिया जाता है, तो वो सीधे उसके ब्रेन पर जाता है और फिर कंवल्जन्स होना स्टार्ट होते हैं। शॉक सिर्फ और सिर्फ साइकाइट्रिस्ट ही दे सकता है, जिसके पास इन चीज़ों की डिग्री है, जिसने इसमें प्रॉपर ट्रेनिंग ली है, उसको सारी चीज़ें आती हैं, यानी सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल ही दे सकता है और सिर्फ और सिर्फ तभी देगा जब बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज नहीं देता है। मूवीज़ वगैरह में देखा होगा ना, बहुत बार इलेक्ट्रिक शॉक्स वगैरह दिए जाते हैं पेशेंट को, ठीक है। तो वो जितना ज़्यादा वो लोग जितना जल्दी जल्दी दिखाते हैं ना कि इलेक्ट्रिक शॉक दे दिया, ऐसा नहीं होता है। वो बहुत कम, बहुत ना के बराबर टाइम, मतलब जब बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी हो जाए तब दिया जाता है और बहुत कम से कम दिया जाता है, ठीक है। तो वो इलेक्ट्रिक शॉक्स वगैरह उसको दिए जाते हैं। ये कोई रूटीन ट्रीटमेंट नहीं है कि आप डेली आना दस दिन तक आपको इलेक्ट्रिक शॉक देंगे तो आप ठीक हो जाओगे, ऐसा नहीं है। सिर्फ सीवियर कंडीशन में दिया जाएगा जब ड्रग्स या मेडिसिन नॉन इफेक्टिव हो जाएंगे तब, और पेशेंट के सिम्टम्स कंट्रोल नहीं हो रहे होंगे तब, सिर्फ और सिर्फ इन्हीं कंडीशंस में जो है हम ईसीटी दे सकते हैं। तो ईसीटी के थ्रू भी मेंटल डिसऑर्डर्स को ट्रीट किया जाता है, लेकिन ये बहुत ही रेयर केसेस में होगा, ठीक है। तो ये आप लोग लिख देना कि हाँ होता तो है, लेकिन बहुत ही रेयर केसेस में होगा, बहुत जल्दी जल्दी जो है इस एक चीज को नहीं किया जाएगा। फाइन, इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, जो कि प्रोबेबली लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस चैप्टर का, ठीक है। So question number 11 says what kind of problems is cognitive behavior therapy best suited for? किस तरह की प्रॉब्लम्स में कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी यानी सीबीटी को जो है यूज किया जा सकता है और ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव रहेगी। आप ये चीज समझ रहे हो कि हमने बिहेवियर थेरेपी पढ़ा हुआ है, ठीक है, हमने जो है बिहेवियर थेरेपी को पढ़ा हुआ है। बिहेवियर थेरेपी के अंदर ही हमने कॉग्निटिव थेरेपी को भी पढ़ा है। कॉग्निटिव थेरेपी हमने अलग से पढ़ी थी, लेकिन इन दोनों को पढ़ने के बाद में हमने जो है सीबीटी पढ़ा था इन दोनों के बाद में, ठीक है। सीबीटी के अंदर उन्होंने कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग कैसे करेंगे, कैसे बिहेवियर वगैरह इन सारी चीज़ों को यूज करके फिर थेरेपी या फिर ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। क्लियर? तो वो यही पूछ रहे हैं, क्वेश्चन ये है कि सीबीटी कैसे हेल्प करेगी डिफरेंट काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स या किस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में सीबीटी बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगी। क्लियर? मैं सीबीटी बोल रही हूँ मतलब cognitive behaviour therapy, is that clear? ठीक है, चलो अब आंसर देखते हैं। तो देखो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी या CBT is a short and efficacious treatment for the wide range of psychological disorders such as anxiety, depression, panic attacks and borderline personality, etc. तो ये एक ऐसी शॉर्ट और एफिकेशियस ट्रीटमेंट है जिसमें बहुत सारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जैसे एंजाइटी है, डिप्रेशन है, पैनिक अटैक है, बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी है, इन सबको रिजॉल्व किया जा सकता है। और ये एक बहुत ही मोस्ट पॉपुलर थेरेपी है, ठीक है। ये जो है एक बहुत ही मोस्ट पॉपुलर थेरेपी है। It adopts a biopsychosocial approach, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये क्वेश्चन आ भी सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इसको जो है ऐसे ही मत लेना कि नहीं ये तो नहीं पढ़ेंगे तो भी चल जाएगा। फिर से बता रही हूँ, देखो फिर से सुन लो। सीबीटी एक बहुत ही मोस्ट पॉपुलर थेरेपी है, शॉर्ट एंड एफिकेशियस ट्रीटमेंट, मतलब कम समय में ही इफेक्टिव ट्रीटमेंट देती है। इसके अंदर बायोसाइकोसोशल अप्रोच अडॉप्ट किया जाता है। बायोसाइकोसोशल में कितनी चीजें आ गई, देखो बायो भी आ गया, साइको भी आ गया और सोशल भी आ गया। बायो मतलब आपका बॉडीली प्रोसेसेस से रिलेटेड आ गया है ना, आपका पूरा बायोलॉजी, लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये सारी चीजें आ गई उसके अंदर, ठीक है। तो आपके बॉडी से रिलेटेड हो गया, ठीक है। ऐसे मान लो आपके ब्रेन से रिलेटेड हो गया, आपकी बॉडी से रिलेटेड हो गया, ऐसे मान लो, ठीक है। साइको आपके माइंड से रिलेटेड हो गया, सोशल आपकी सोसाइटी से रिलेटेड हो गया। तो तीनों चीजों को मिला के इसमें जो है ट्रीटमेंट दिया जाएगा, और ट्रीटमेंट शॉर्ट रहेगा लेकिन एफिकेशियस रहेगा, इफेक्टिव रहेगा। It combines cognitive therapy with behavioral techniques and it addresses the biological aspects through relaxation procedures. तो इसके अंदर जो है आपकी कॉग्निटिव थेरेपी और बिहेवियर टेक्निक दोनों को मिला दिया जाएगा। अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना कि बिहेवियर आई, फिर कॉग्निटिव आई, फिर दोनों को मिला के सीबीटी आ गई। तो दोनों को इसमें मिला देंगे, इसमें बायोलॉजिकल एस्पेक्ट्स को यूज करेंगे। तो बायोलॉजिकल एस्पेक्ट में आप क्या यूज कर रहे हो, रिलैक्सेशन प्रोसीजर, ठीक है। मैं इसको देखो यहाँ पे लिख देती हूँ तो आप लोग को ये याद भी रहेगा, समझ में भी आएगा। देखो यहाँ पे सीबीटी, सीबीटी में बिहेवियर प्लस कॉग्निटिव, ठीक है, इनसे मिला के जो है हमारी सीबीटी बनी है। बहुत शॉर्ट एंड एफिकेशियस है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इसको यूज किया जाता है। और इसी के साथ में इसके अंदर जो है bio psycho social approach use करते हैं। तो बायो साइको सोशल अप्रोच में बायो में हम क्या कर रहे हैं, रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स कर रहे हैं, ठीक है।
रिलैक्सेशन प्रोसीजर में क्या होगा, आपकी बॉडी को रिलैक्स किया जाएगा, आपके ब्रेन, आपके माइंड को रिलैक्स किया जाएगा। आपको याद है मैंने रिलैक्सेशन प्रोसीजर आपको पढ़ाया था और मैंने आपको ये भी बताया था कि जब भी आपको कभी एंग्जाइटी हो रही है, कभी आप बहुत डिप्रेस्ड फील कर रहे हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या करूं क्या ना करूं, बहुत ज़्यादा जो है ब्रीथिंग मतलब जो है बहुत फास्ट हो चुकी है, ब्रीथिंग रेट आपका बढ़ चुका है, just do a simple thing, एक चेयर वगैरह पे अच्छे से बैठ जाओ, कंफर्टेबल होके सोफा वगैरह किसी पर भी बैठ जाओ और अपने हैंड्स को ऐसे करके यहाँ पर सिर के पीछे आपको रखना है, ठीक है, and just lay down like this, और अपने जो आपके लेग्स हैं उसको भी आप अच्छे से स्ट्रेच कर दो, ठीक है। अगर पॉसिबल है तो दूसरी चेयर के ऊपर उसको रख लो और बढ़िया से जो है ऐसे करके हो जाओ। आप पाँच मिनट में देखना आप कितना रिलैक्स फील करोगे, आपका ब्रीथिंग पैटर्न भी बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, आप बिल्कुल आराम से सोचने लग जाओगे, आपका दिमाग चलने लग जाएगा। क्योंकि जब हम एंशियस हो जाते हैं ना, माइंड वर्क करना पूरी तरह से बंद कर देता है, ठीक है। तो ये रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स होंगे हमारे बॉडी के लिए, ठीक है। Psychologist through behavior and cognitive therapy techniques and the sociologist with environmental manipulations makes CBT a comprehensive technique which is easy to use and is applicable to a variety of disorders. तो साइकोलॉजिस्ट ने बिहेवियर और कॉग्निटिव थेरेपी के थ्रू और सोशियोलॉजिस्ट ने, क्योंकि हम इसमें सोसाइटी को भी यूज कर रहे हैं, है ना, सोशियोलॉजिस्ट ने एनवायरमेंटल मैनिपुलेशंस के थ्रू सीबीटी को एक बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव टेक्निक बना दिया है जिसे आप बहुत इजीली यूज कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट डिसऑर्डर्स में भी जो है ये आपको हेल्प करती है। तो इसमें आपको क्या क्या एक्सप्लेन करना है, आप बायो में जो है रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स बताओगे, साइको के अंदर आप जो है बताओगे कि जो आपने कॉग्निटिव और बिहेवियर टेक्निक्स में पढ़ा था, ठीक है, कॉग्निटिव प्लस बिहेवियर टेक्निक्स में आपने जो भी चीजें पढ़ी थी, क्या क्या पढ़ा था आपने बिहेवियर टेक्निक्स में, आपने रीइंफोर्समेंट पढ़ा था, ठीक है। मैं नोट करवा देती हूँ, ये सब आप लिख लेना, शॉर्ट में ही लिखना लेकिन बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। और इस पर ना एक बढ़िया सा लॉन्ग आंसर प्रिपेयर करके रखना, मान लो अगर आ गया ना एग्जाम में तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो इस पर एक आंसर अपने से लिख के रखना इस क्वेश्चन पे, ठीक है। तो बिहेवियर टेक्निक होगी, रीइंफोर्समेंट बता देना उसमें, रीइंफोर्समेंट के साथ में हमने जो है मॉडलिंग वगैरह, लर्निंग, ये सारी चीजें सीखी थी, तो वो आप इसमें बता सकते हो। कॉग्निटिव में कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग आप बता सकते हो, जैसे डीप थिंकिंग वगैरह करवाई जाती है, सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन अभी हमने डिस्कस किया। तो ये सब करके क्या होता है, इन सारी चीज़ों के थ्रू कहीं ना कहीं वो जो एंग्जाइटी, डिप्रेशन, फोबियाज आपके मन में चल रहे हैं, उन सारी चीज़ों को दूर किया जाता है। रिलैक्स आपको किया जाएगा, ये सारे फोबियाज को आप या एंग्जाइटी जो भी डिप्रेशन आपके साथ में उसको दूर किया जाएगा। और सोसाइटी, सोसाइटी का यूज यहाँ पर कैसे है, तो इसमें कहीं ना कहीं आपके फैमिली, आपकी फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स, उन सभी को यूज करके आपका जो आसपास का एनवायरनमेंट है उसमें आपको कंफर्टेबल फील करवाया जाएगा। आपको कहीं ना कहीं सोशल स्किल्स उनकी भी ट्रेनिंग दी जाएगी, है ना, सोशल स्किल्स में कि आप कैसे जो है अपनी सोसाइटी में कंफर्टेबली वापस अपनी नॉर्मल लाइफ जी सको। तो एक बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव थ्योरी है और एक बहुत ही इफेक्टिव थ्योरी है। अगेन I am saying ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर यूज करना है। ये जो टर्म है ना इसमें, जैसे मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि आप हाईलाइट भी कैसे करोगे अपने आंसर में और टर्मिनोलॉजी को भी कैसे यूज करना है। तो देखो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी आपने बताया, इसमें आपने बताया कि it is treatment for wide range of psychological disorders, तो कौन कौन सा, anxiety, depression, panic attack, borderline personality, ये सब। ये मोस्ट पॉपुलर थेरेपी है। इसमें बायोसाइको सोशल अप्रोच अडॉप्ट किया जाता है। इसके अंदर रिलैक्सेशन प्रोसीजर्स भी यूज हो, यूज होंगे, इसमें एनवायरमेंटल मैनिपुलेशंस भी होंगे। ये एक बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव टेक्निक भी है। क्लियर? तो बस आंसर लिखते जाओ, अंडरलाइन करते जाओ, तो वो हाईलाइट होता चला जाएगा। क्लियर? आ गया यहाँ तक समझ में? फाइन। किसी तरह का कोई डाउट तो नहीं है इन क्वेश्चंस के आंसर में? ठीक है, तो अब सुनो, ये तो हो गए आपके सारे आंसर्स और आपको ये भी पता चल गया कि आपको क्वेश्चंस को आंसर कैसे करना है, आपका एक पैटर्न ऑफ आंसर क्या होना चाहिए, आपका जो है हाईलाइट आपको कहाँ कैसे करना है, आपको फ्लो चार्ट्स कहाँ पर बनाने हैं। अगर शॉर्ट है तो उतना ज़्यादा नहीं, लेकिन जितना पूछा उतना तो लिखना ही है अच्छे से, थोड़ा डिस्क्राइब करते हुए। लेकिन लॉन्ग और ऐसे टाइप क्वेश्चन है तो हर एक चीज़ उसके अंदर हमारी इंक्लूड होनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स के साथ में क्वेश्चंस को आंसर करना है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आज से स्टार्ट करना है, ठीक है। इवन पहले से करो तो बहुत अच्छी बात है। तो आंसर राइटिंग करते रहो, आपको ये सारी चीज़ों में ना बहुत, मतलब बहुत सारी क्रिस्टल क्लियरिटी मिल जाएगी चीज़ों की, आपको खुद से समझ में आता। आपको वो जो एक एंग्जाइटी एग्जाम टाइम के पहले होती है ना कि यार क्या आएगा, क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, कुछ समझ में नहीं आ रहा, वो एक चीज़ दूर हो जाएगी। चैप्टर को रीड करो, बार बार रीड करो, बार बार कंसेप्ट को अच्छे से समझो और कंसेप्ट क्या बोल रहा है उसको समझने की कोशिश करो। और आपके जो नोट्स आप बनाते हो ना उसमें आप छोटा छोटा लिखते चलो, यही नोटबुक को एग्जाम टाइम पे रिवाइज कर लेना। क्लियर? कुछ नहीं छूटेगा आपका, इवन हर एक सब्जेक्ट में। तो I hope so ये सारी चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी और आपको ये सब कुछ समझ में आ गया है। इसी के साथ में हम हमारे इस लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। हमने 11 क्वेश्चंस को आंसर कर लिया है, मैंने आपको बहुत सारी टिप्स भी दी हैं, बहुत सारी चीज़ें बताई भी हैं, कहाँ कैसे क्या आंसर लिखना है। अब आप खुद से लिखने की इसको प्रैक्टिस करो, ठीक है। देखो जनरली आप लोग क्या करते हो, बुक में आंसर ढूंढते हो और उसको पूरा का पूरा कॉपी कर देते हो, फिर अपने टीचर से उसको चेक करवा लेते हो। ये काम अब नहीं करना है, ठीक है। आपको आंसर जो है क्या लिखना है, कैसे लिखना है, इन सारी चीजों पर अब आप खुद से वर्क करो। टीचर बता रहे हैं ठीक है, उसको सुनो, लेकिन ओन वर्ड्स में लिखना, भले रफ में प्रैक्टिस करो, लेकिन एटलीस्ट उसकी प्रैक्टिस आप करो और हर सब्जेक्ट में करो, ताकि सभी सब्जेक्ट्स में आपके बहुत अच्छे मार्क्स आए, ठीक है। तो इसी के साथ में अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखो, अच्छे से अपनी पढ़ाई करो। For more updates stay tuned with Magnet Brains. पर अभी रुको, अभी जाते जाते एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और लेके जाओ कि आप Magnet Brains की वेबसाइट को कैसे एक्सेस कर सकते हो। So as you all know कि डेली लेक्चर्स आपको Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर मिलते हैं, साथ ही साथ में जो Magnet Brains की ऐप है वो बहुत ही इजीली प्ले स्टोर पर अवेलेबल है।
तो आप उसको वहां से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा जो Magnet Brains की वेबसाइट है वो भी गूगल पर अवेलेबल है, that is W W W dot magnet brains dot com, जो कि बहुत ईजीली आप एक्सेस कर सकते हो। जैसे इसको एंटर करोगे ना, आपके सामने सारी क्लासेस के, कोर्सेज के वीडियो लेक्चर्स ओपन हो जाएंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जो भी class, course, subject, chapter, lecture आपको पढ़ना है, जस्ट क्लिक ऑन इट और उससे रिलेटेड सारे वीडियोस, चैप्टर्स, लेक्चर सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। क्लिक करो, वॉच नाउ पर क्लिक करो, वीडियो हो जाएगा ओपन। और इसी के साथ में आपको यहाँ पर 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी विथ बेस्ट टीचर्स। हम आपसे कोई पेमेंट नहीं लेंगे, ना आपको कोई कूपन बेचेंगे, सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी Magnet Brains के बारे में बताओ ताकि वो भी इस 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन को एक्सेस कर सकें। साथ ही साथ आप Magnet Brains को इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम सभी पर एक्सेस कर सकते हो। इतना ही नहीं, आपको Magnet Brains के नोट्स, बुक्स एंड ई बुक्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आई होप सो सारी चीजें क्लियर हैं और वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से कर दो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, और हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you so much, all the very best.